अगर आप कैलकुलेट करोगे टोटल dna की लेंथ आपके हर सेल के अंदर दोनों स्ट्रैंड्स की मिला करके तो 2.2 मीटर निकल के आएगी। dna को जब आप आर स्ट्रेन से एस स्ट्रेन में, मतलब एस स्ट्रेन से आर स्ट्रेन में नहीं जाने देते तो आपका ट्रांसफॉर्मेशन होती ही नहीं है। एंड टीआरएनए जो एज एन अडेप्टर काम करता है प्रोटीन सिंथेसिस के दौरान अमीनो एसिड्स पकड़ पकड़ के लेके आता है, ये भी आपका बहुत ज्यादा जरूरी है। तो यहां पर एक सिंपल ट्रिक है, रैमेट। हर जीन का साइज लगभग 3000 बेस पेयर होता है, बड़ा भी हो सकता है छोटा भी हो सकता है, एवरेज है ये। सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope each and every one of you is doing absolutely good. My name is doctor Vipin Kumar Sharma और मैं आप सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूं हमारे इस प्यारे से चैनल Competition Wallah पे in the mind map series. और आज हम कंप्लीट करने वाले हैं एक बहुत ज्यादा important chapter from examinations point of view, that is molecular basis of inheritance. और इसका रिवीजन हम लोग बहुत शानदार तरीके से करने वाले हैं with our hand written notes. तो प्लीज मेक श्योर कि आप हर एक बात को बहुत बारीकी से सुने और आप हर एक चीज को समझने की कोशिश करें, क्योंकि at the time of revision ये नोट्स आपकी बहुत हेल्प करने वाले हैं, ये गेम चेंजर होने वाले हैं, गेम सेवर होने वाले हैं, इसीलिए इन नोट्स को आप लोग डाउनलोड भी कर लीजिएगा। लास्ट चैप्टर में हमने पढ़ा principles of inheritance and variation, यानी इनहेरिटेंस का प्रिंसिपल क्या है, कौन से रूल्स हैं जिनको फॉलो करके कैरेक्टर्स पेरेंट से हमारे अंदर आ रहे होते हैं, एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में जा रहे होते हैं। हमने वहां पर जीन का, या मेंडल साहब की भाषा में कहें तो फैक्टर्स का कॉन्सेप्ट पढ़ लिया था। अब हमें उसका मॉलिक्यूलर नेचर देखना है, यानी हमें यह देखना है कि जीन आखिर बनता किन चीजों से मिलकर है, नाइट्रोजनस बेसिस क्या होते हैं, न्यूक्लियोसाइड किसे कहते हैं, न्यूक्लियोटाइड किसे कहते हैं, इसकी रेप्लिकेशन कैसे होती है dna की या जीन की, ट्रांसक्रिप्शन कैसे होती है, ट्रांसलेशन कैसे होती है, genetic code क्या है, लैक ऑपेरॉन क्या है, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट क्या है, ये सारी चीजें हम लोग समझने वाले हैं। So let's start with the most basic understanding कि MOLECULAR BASIS OF INHERITANCE का मतलब क्या है, इनहेरिटेंस के लिए कौन सा मॉलिक्यूल रिस्पॉन्सिबल है, इसके बारे में हम स्टडी करेंगे, यानी हमारे जेनेटिक मटेरियल के बारे में हम लोग स्टडी करेंगे। आपको पता है दुनिया के जो ज्यादातर ऑर्गेनिजम्स हैं उनमें dna एक जेनेटिक मटेरियल है और कुछ एक वायरसेस हैं जो आपने चैप्टर बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में भी पढ़े थे, जैसे कि टोबैको मोज़ेक वायरस है, वहां पर RNA as a genetic material काम कर रहा होता है। तो ये दोनों के दोनों ही जेनेटिक मटेरियल्स हैं। dna कुछ ज्यादा ऑर्गेनिजम्स में है, आरएनए थोड़े कम ऑर्गेनिजम्स में है। इन दोनों को ही मिलाकर हम क्या कहते हैं, न्यूक्लिक एसिड्स। dna का नाम अगर आप गौर से देखें तो क्या है, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड, और आरएनए का नाम क्या है, राइबोज न्यूक्लिक एसिड। दोनों न्यूक्लिक एसिड ही हैं। और ये जो न्यूक्लिक एसिड्स हैं ये कैसे बनते हैं?
इन न्यूक्लिक एसिड को हम लोग पॉलीन्यूक्लियोटाइड भी कहते हैं। यानी बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड यहां पर जुड़े हुए होंगे, यानी काफी सारे न्यूक्लियोटाइड्स एक के बाद एक के बाद एक जुड़ करके पॉलीन्यूक्लियोटाइड बनाते हैं, जिसे न्यूक्लिक एसिड कहा जाता है। तो आपसे कोई पूछे कि न्यूक्लिक एसिड किसका बना है, न्यूक्लियोटाइड का बना है, न्यूक्लियोसाइड का नहीं। यहां कंफ्यूजिंग क्वेश्चन क्रिएट होता है। सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग, आपको पता है ये न्यूक्लिक एसिड दो तरीके का है, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड और राइबोज न्यूक्लिक एसिड। ज्यादातर ऑर्गेनिज्म में dna जेनेटिक मटेरियल है, जैसे हमारे अंदर भी, और आरएनए सिर्फ कुछ चुनिंदा वायरसेस के अंदर ही एज अ जेनेटिक मटेरियल अपना काम कर रहा होता है। जैसे यहां पर कुछ एग्जांपल्स देखिए जो एनसीईआरटी में दिए हुए हैं। आपका 5174 जो है, इसमें 5386 न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं। यानी हमारे सेल के अंदर भी हमारा dna लोडेड है। आपको पता है कि हमारे सेल के अंदर न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस में क्रोमोसोम्स हैं और क्रोमोसोम्स में dna ठूस ठूस के भरा हुआ है, पैक किया हुआ है। तो वो जो dna है ना, उसमें आपके नाइट्रोजनस बेसिस लगे होते हैं इस तरीके से। तो बहुत लंबा dna है तो बहुत सारे नाइट्रोजनस बेसिस लगे रहते हैं। अगर आप ह्यूमन का कोई सेल निकालें और उसका एक स्ट्रैंड देखें तो आपको 3.3 बिलियन नाइट्रोजनस बेसिस देखने को मिलते हैं। 3.3 point three into ten raise to the power nine base pair. इसी प्रकार से हर ऑर्गेनिज्म में specific number of base pairs या बेसिस होते हैं उनके सेल्स में। तो अगर आप देखेंगे यहां पर 5174 को, तो इसका जो dna है 5386 न्यूक्लियोटाइड्स लॉन्ग है। सर याद कैसे करें, नाम देखिए 174, ये तो क्वेश्चन में दिया ही रहेगा। पहले इन दो इमेजेस को प्लस कर दो, इन दो नंबर्स को सॉरी है ना 5, फिर इन दो नंबर को माइनस कर दो आपका 3, फिर स्टार्टिंग के दो नंबर को प्लस कर दो 8, फिर स्टार्टिंग के दो नंबर को माइनस कर दो 6, आपका आंसर आ जाएगा। लैम्डा बैक्टीरियोफेज जो है, यानी ऐसा वायरस जो बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करता है, इसमें है अड़तालीस पांच सौ दो, fifty minus two is equal to forty eight, अड़तालीस पांच सौ दो बेस पेयर हैं। ई कोलाई अगर आप देखें बैक्टीरिया, तो इसमें four point six into ten raise to the power six base pair है। और अगर आप देखें हमारे अंदर तो 3.3 point three into ten raise to the power nine, तो 3 मल्टीप्लाई बाय 3 भी 9 होता है। तो आप एक बार को इस तरीके से याद कर सकते हैं, आगे चल के आपको ये चीजें ऑटोमेटिकली क्वेश्चन सॉल्विंग के बाद याद हो जा रही होती हैं। अगर आप देखें कि एक न्यूक्लियोटाइड चेन बनती कैसे है, पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन बनती कैसे है, तो आपको इसके कंपोनेंट्स को समझना होगा। तो एक न्यूक्लियोटाइड के तीन पार्ट्स होते हैं। पहला नाइट्रोजनस बेस, जिसमें नाइट्रोजन होगा ऑब्वियसली। तो ये दो प्रकार की चेन्स होती हैं, प्यूरिन जो कि 9 मेंबर की चेन होगी, देखो यहां पर एक 6 मेंबर की रिंग है और एक 5 मेंबर की रिंग है। अगर ये फ्यूज हो गए दोनों के दोनों रिंग्स, तो टोटल आपकी 9 ही पोजीशंस बनी ना, 6 तो ये वाली।
और ये दोनों तो कॉमन है, तो सात आठ नौ, नौ टोटल यहां पर आपको मेंबर्स देखने को मिले। यहां पर नाइट्रोजनस बेस इसका नाम है तो नाइट्रोजन प्रेजेंट होगा। पांच को छोड़ करके हर ऑड नंबर पे नाइट्रोजन पाया जाता है, जैसे वन पे पाया जाएगा, थ्री पे पाया जाएगा, सेवन पे पाया जाएगा, नाइन पे पाया जाएगा, पांच को छोड़ के हर ऑड नंबर पे। सिमिलरली दूसरे प्रकार के होते हैं आपके पिरिमिडिन्स, पिरिमिडिन नाइट्रोजनस बेसिस, इनमें सिर्फ एक छह मेंबर की रिंग पाई जाती है। नाइट्रोजन कौन कौन सी पोजीशन पे, पांच को छोड़ के हर ऑड नंबर पे, यानी वन और थ्री पे, पांच पे प्रेजेंट होगा नहीं, सेवन और नाइन यहां पर पोजीशंस हैं ही नहीं। तो नाइट्रोजनस बेसिस इन्हें क्यों कहा गया, क्योंकि इनमें नाइट्रोजन पाया जा रहा होता है। प्यूरिन में क्या आते हैं आपके एग्जाम्पल, एडेनिन और ग्वानिन, यानी आलू गोभी। आलू गोभी आ गया है तो उसको कट कर दो भैया। पिरिमिडिन में क्या आ गए, साइटोसिन, यूरेसिल और आपका थाइमिन। अब ये जो नाइट्रोजनस बेसिस है, इनका नाइट्रोजन जो है, अब ये जो नाइट्रोजनस बेसिस हैं इनका नाइट्रोजन जो है, यहां पर फर्स्ट वाला नाइट्रोजन और यहां पर नाइन्थ वाला नाइट्रोजन आपका बॉन्ड बनाता है किसके साथ, शुगर के साथ, पांच कार्बन की शुगर के साथ, जिसको पेंटोज शुगर कहा जाता है। तो आपका नाइट्रोजन यहां पर बॉन्ड बना रहा है शुगर के साथ, तो इसे ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड कहा जाता है। शुगर को रिजेंबल करने वाला वर्ड क्या है, ग्लाइको, तो ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड इसे कहा जाता है। और नाइट्रोजन के साथ बॉन्ड बन रहा है इसीलिए इसे एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड कहा जाता है। तो नाइट्रोजनस बेस और शुगर यहां पर जुड़ गई, इनकी कॉम्बिनेशन से बनता है न्यूक्लियोसाइड। न्यूक्लियोसाइड, न्यूक्लियोटाइड नहीं है दोस्तों, न्यूक्लियोसाइड। और जब ये नाइट्रोजनस बेस और शुगर जोड़ करके न्यूक्लियोसाइड बना देता है, इसके ऊपर जब आप फॉस्फेट भी ऐड कर देते हो, चाहे एक ऐड करो चाहे दो चाहे तीन, ये आपका हो जाता है क्या, न्यूक्लियोटाइड। फॉस्फेट जुड़ते हैं न्यूक्लियोटाइड। ये आपकी एक छोटी सी यूनिट है जिसमें नाइट्रोजनस बेस है, शुगर है और आपका फॉस्फेट है, तो ये एक न्यूक्लियोटाइड तैयार हुआ है। अब ये एक न्यूक्लियोटाइड अगले न्यूक्लियोटाइड के साथ जुड़ेगा, फिर उससे अगले न्यूक्लियोटाइड के साथ जुड़ेगा, और बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड्स जब जुड़ जाए तो इसे पॉलीन्यूक्लियोटाइड या न्यूक्लिक एसिड हम लोग कहेंगे। तो पॉलीन्यूक्लियोटाइड या न्यूक्लिक एसिड ऐसे बनता है। तो dna कब बनेगा, जब ये जो शुगर हो ये हो डीऑक्सीराइबोज, इसमें एक आपका ऑक्सीजन कम होता है तो एक डिलीट हो जाता है ऑक्सीजन सेकेंड पोजीशन से। और अगर आपका पांच कार्बन का राइबोज शुगर है तो बनेगा आपका आरएनए। यहां पर सिर्फ यही डिफरेंस होता है। dna में एटीजीसी पाए जाते हैं और आपका आरएनए में एयूजीसी पाए जाते हैं, राइट, एयूजीसी पाए जाते हैं। चार चार ही आपके नाइट्रोजनस बेसिस होंगे। यूरेसिल आपका सिर्फ आरएनए में देखने को मिलता है, dna में देखने को नहीं मिलता। थाइमिन आपका सिर्फ dna में देखने को मिलता है, आरएनए में देखने को नहीं मिलता। तो दो आपके यहां पर प्यूरिन होते हैं हमेशा, दो आपके पिरामिडीन्स होते हैं। अगर dna है तो आपका सी और टी, और अगर आपका आरएनए है तो आपका सी और यू.
ये छोटे मोटे आपके डिफरेंसेस हैं dna और आरएनए के बीच में। अगर आप देखें dna की डिस्कवरी को, तो फ्रेडरिक मिशर साहब ने dna को डिस्कवर किया और इसका नाम रखा न्यूक्लिन। क्यों? क्योंकि इसे न्यूक्लियस के अंदर से डिस्कवर किया गया था, तो इसका नाम न्यूक्लिन रखा। फिर एक और साइंटिस्ट आए जिनका नाम था अल्टमान, और अल्टमान साहब ने देखा कि ये जो मटेरियल है, ये जो dna है, ये एक्चुअल में एसिडिक है नेचर में, तो इसका नाम इन्होंने चेंज करके न्यूक्लिक एसिड रख दिया आगे, क्योंकि इसमें जो थर्ड कंपोनेंट था ये था फॉस्फेट या फॉस्फोरिक एसिड इसको कहा जाता है। तो एसिडिक कंटेंट यहां पर आपको देखने को मिल रहा था, इसीलिए इसका नाम न्यूक्लिक एसिड रख दिया। जो dna है इसमें आपकी दो चेन्स पाई जाएंगी जो आपस में एकदम कॉइल्ड हैं, एक ये वाली चेन, एक ये वाली चेन। ये भी एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन है, ये भी एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन है। ये जो हम लोग बनाते हैं, ये जो बैकबोन है, ये किसकी बनी हुई है? शुगर और फॉस्फेट की। और शुगर और फॉस्फेट तो यहां देखने को मिले, नाइट्रोजनस बेस कहां है? अंदर की साइड आपके ये आए हुए हैं। तो एक नाइट्रोजनस बेस इस स्ट्रैंड पे, एक नाइट्रोजनस बेस इस स्ट्रैंड पे साथ में जुड़ जाते हैं और बना लेते हैं बेस पेयर। जैसे एक जूता अगर आप इस हाथ में ले लें, एक जूता इस हाथ में ले लें, तो इन दोनों को साथ रखेंगे तो जूतों की जोड़ी बन जाएगी। सिमिलरली ये नाइट्रोजनस बेस, ये नाइट्रोजनस बेस साथ में आ गए तो पेयरिंग हो गई, बेस पेयर बन गए। तो एडेनिन हमेशा बेस पेयरिंग करता है थाइमिन के साथ, है ना, और आपका दो हाइड्रोजन बॉन्ड इनके बीच में पाए जाते हैं। और सी हमेशा हाइड्रोजन बॉन्ड्स बनाता है जी के साथ, तीन हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है, इन्हीं की बेस पेयरिंग साथ में हो पाएगी, राइट। यहां पर अगर आप देखें तो ये जो एक 360 डिग्री का टर्न है, जहां पर 360 डिग्री आपने मरोड़ दिया है यहां से यहां तक इस पूरी की पूरी कॉइल को, ये 360 डिग्री का जो टर्न है ये 34 एंगस्ट्रॉम बड़ा होता है, यानी 3.4 नैनोमीटर इसकी पूरी की पूरी लेंथ होती है। और यहां पर आपको 10 बेस पेयर देखने को मिलते हैं। तो कोई आपसे पूछे भाई दो बेस पेयर के बीच का डिफरेंस कितना है, तो आप क्या करोगे, 34 एंगस्ट्रॉम बाय 10 यानी 3.4 एंगस्ट्रॉम यहां पर इन दोनों के बीच का डिफरेंस या इन दोनों के बीच का डिफरेंस या इन दोनों के बीच का डिफरेंस हो जाएगा। और आपके एक स्ट्रैंड में कितने नाइट्रोजनस बेसिस हैं, 3.3 point three into ten raise to the power nine. अगर आप कैलकुलेट करोगे टोटल dna की लेंथ आपके हर सेल के अंदर दोनों स्ट्रैंड्स की मिला करके तो 2.2 मीटर निकल के आएगी, यानी सवा दो मीटर लंबा dna आपके हर सेल के अंदर पाया जा रहा है। और आपकी बॉडी में बिलियंस ऑफ सेल्स हैं, यानी आप अपने हर सेल का dna निकालकर अगर एक के बाद एक जोड़ के रस्सी बना दो तो आप अर्थ को बहुत बार लपेट सकते हो, इतनी बड़ी रस्सी बन जाएगी आपके शरीर में। इतना सारा कंटेंट क्या है, फिट है। ये जो मॉडल दिया था किन्होंने दिया था, वॉटसन और क्रिक साहब ने दिया था। और एक्सरे डिफ्रैक्शन डेटा जिसकी मदद से वॉटसन और क्रिक साहब ने यह मॉडल दिया था वो विल्किंस और रोजालिन फ्रैंकलिन मैम ने दिया था।
तो इसके लिए नोबेल प्राइज भी दिया गया था इन साइंटिस्ट को। रोजालिन फ्रैंकलिन मैम को नोबेल प्राइज नहीं मिला था क्योंकि उनकी डेथ नोबेल प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन से पहले हो गई थी। एंड नोबेल प्राइजेस कभी भी पॉस्ट्यूमसली यानी किसी साइंटिस्ट की डेथ के बाद उन्हें अवार्ड नहीं किए जाते हैं, इसलिए रोजालिन फ्रैंकलिन मैम को नोबेल प्राइज नहीं मिला। बाकी तीनों साइंटिस्ट को यानी विल्किंस को एज वेल एज आपका वॉटसन एंड क्रिक साहब को नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया। यह आपका सबसे कॉमन फॉर्म ऑफ dna है जिसको बी फॉर्म ऑफ dna कहते हैं। जो आपका अल्फाबेट है ए बी, तो बी फॉर्म ऑफ dna सबसे कॉमनली हमारे सेल्स के अंदर देखने को मिल रहा होता है। अब मैंने आपको बताया आपके हर सेल के अंदर सवा दो मीटर का dna पैक्ड है, लेकिन आपका सेल तो खुद बहुत छोटा सा है। एवरेज यूकैरियोटिक सेल का साइज देखोगे तो कितना है, 10 से 20 माइक्रोमीटर। उसमें इतना बड़ा dna पैक कैसे हुआ? Via proper packaging. तो हमारे इस बड़े से dna को पैक करने के लिए काफी सारे प्रोटीन्स का हम लोग इस्तेमाल करते हैं जिन्हें हिस्टोन प्रोटीन्स कहा जाता है। और आगे चल के जब बहुत ज्यादा कंडेंसेशन की आवश्यकता होती है, बहुत ज्यादा डेंस पैकिंग की आवश्यकता होती है, तो नॉन हिस्टोन क्रोमोसोमल प्रोटीन्स यानी एनएचसी प्रोटीन्स भी हमारा साथ दे रहे होते हैं। तो हिस्टोन प्रोटीन्स जो है, यहां एक ऑक्टामर बन जाता है, यानी 8 यूनिट का एक गोला बन जाता है। ऑक्टामर, ऑक्टा मतलब 8, मर मतलब यूनिट्स। तो यहां पर एच टू ए हिस्टोन है, इसकी 2 यूनिट, एच टू बी हिस्टोन है, इसकी 2 यूनिट, एच थ्री हिस्टोन की 2 यूनिट, एच फोर हिस्टोन की 2 यूनिट, टोटल 8 यूनिट हो गई, एक आपका गोला बन गया। इसे हिस्टोन ऑक्टामर कहा जाता है। और ये ऑक्टामर होता है पॉजिटिव। क्यों? क्योंकि ये जो हिस्टोन प्रोटीन है ये बेसिक अमीनो एसिड्स में रिच होता है, जैसे लाइसिन और आर्जिनिन में। और ये बेसिक अमीनो एसिड है तो इनमें एन एच थ्री पॉजिटिव ग्रुप पाया जाता है जो इन्हें पॉजिटिव चार्ज देता है। तो लाइसिन और आर्जिनिन यहां पर पाए जा रहे हैं। तो ओवरऑल ये जो प्रोटीन है हिस्टोन प्रोटीन, ये पॉजिटिव है। और dna कैसा है? नेगेटिव है, क्योंकि इसमें क्या है, फॉस्फोरिक एसिड पाया जा रहा है, फॉस्फेट पाया जा रहा है जिसमें नेगेटिव चार्ज होता है। तो dna नेगेटिव और हिस्टोन पॉजिटिव, क्या ये dna इस हिस्टोन के अराउंड रैप हो जाएगा? बिल्कुल। तो dna जो नेगेटिव चार्ज होता है ये 200 बेस पेयर का dna आपका एक हिस्टोन ऑक्टामर के अराउंड बढ़िया तरीके से रैप हो जाता है, पैक हो जाता है, है ना। इस तरीके से इसे बीड ऑन स्ट्रिंग मॉडल कहा जाता है। बीड मतलब अगर आप एक माला को देखें तो उसमें एक धागा होता है, दैट इज स्ट्रिंग, और उस माला के जो मनके होते हैं, जो मोती होते हैं, वो हैं बीड्स। तो यहां पर आपका जो न्यूक्लियोसोम है, न्यूक्लियोसोम मतलब आपका हिस्टोन ऑक्टामर था और इसके अराउंड कुछ dna रैप्ड था, इसको हमने न्यूक्लियोसोम बोला है। तो हिस्टोन ऑक्टामर और इसके अराउंड जो 200 बेस पेयर का dna लिपटा हुआ है इसको न्यूक्लियोसोम बोला, और इसके अराउंड जो और dna बचा हुआ है इन न्यूक्लियोसोम के बाद, ये आपका क्या है, ये आपका क्रोमेटिन का dna नेटवर्क है। तो आपका क्रोमेटिन धागे की तरह बिहेव करता है एंड न्यूक्लियोसोम मनके की तरह बिहेव करता है। इसे आपका बीड ऑन स्ट्रिंग मॉडल कहा जाता है। और फर्दर अगर आप फ्यूचर में पैकेजिंग और करना चाहते हैं तो नॉन हिस्टोन क्रोमोसोमल प्रोटीन यानी एनएचसी प्रोटीन्स भी आपको यूज में लेने पड़ते हैं।
इस तरीके से dna अच्छे तरीके से बढ़िया लेवल पे पैक हो जाता है। आपके छोटे से सेल में इतना बड़ा dna रैप होकर के पैक कर दिया जाता है। अब साइंटिस्ट में स्टार्टिंग से जंग चल रही थी। बहुत सारे साइंटिस्ट थे जो बोलते थे कि आपके सेल में मेजर पार्ट तो प्रोटीन है। अगर आप सेल की कंपोजिशन देखें जो आपको चैप्टर बायोमोलिक्यूल्स में मिल जाएगी, तो आपको पता लगेगा कि आपके सेल में पानी के बाद जो सबसे ज्यादा अबंडेंट चीज है वो है प्रोटीन। तो साइंटिस्ट ने कहा कि प्रोटीन बहुत इंपॉर्टेंट है, एंजाइम्स प्रोटीन्स हैं, एंटीबॉडीज प्रोटीन्स हैं, आपकी बॉडी में जो स्ट्रक्चर है, नेल्स है, हेयर्स हैं, ये प्रोटीन है, आपके ब्लड में बहुत सारे प्रोटीन है, प्रोटीन ही जेनेटिक मटेरियल है, हर काम तो प्रोटीन कर रहा है। लेकिन कुछ साइंटिस्ट ने कहा कि नहीं, dna जेनेटिक मटेरियल है, प्रोटीन सिर्फ काम करता है, ये वर्क हॉर्स है, ये आपको काम करता हुआ दिखाई दे जाएगा, लेकिन वो काम करवा कौन रहा है? dna. तो साइंटिस्ट में बहुत ही ज्यादा गुथम गुथाई चली, यहां पर एक व्यूज का क्लैश हुआ, अलग अलग व्यू होल्ड कर रहे थे साइंटिस्ट, कुछ कह रहे थे DNA is the genetic material, कुछ कह रहे थे protein is the genetic material. तो हम लोग सर्च में लग गए कि भाई कोई ऐसा एक्सपेरिमेंट आ जाए, कोई ऐसा प्रूफ दे दे कोई साइंटिस्ट जिससे कंफर्म हो जाए कि जेनेटिक मटेरियल आखिर है क्या। तो यहां पर इस कड़ी में पहला जो एक्सपेरिमेंट किया था वो ग्रिफिथ साहब ने किया था, और इस एक्सपेरिमेंट का नाम था ग्रिफिथ्स ट्रांसफॉर्मेशन प्रिंसिपल। 1928 में यह एक्सपेरिमेंट हुआ और इन्होंने डिप्लोकोकस या स्ट्रेप्टोकोकस के दो स्ट्रेन्स लिए। पहला स्ट्रेन आपका रफ स्ट्रेन था, रफ स्ट्रेन था यानी रफ इसकी अपीयरेंस थी, उसके ऊपर कोई कोट नहीं था। अगर रफ अपीयरेंस है, ऊपर कोई कोट नहीं है, तो जब यह बैक्टीरिया हमारी बॉडी में आएगा या किसी एनिमल की बॉडी में जाएगा तो न्यूमोनिया तो कॉज नहीं करेगा, बल्कि हमारा इम्यून सिस्टम इस बैक्टीरिया की धज्जियां उड़ा देगा। तो ये न्यूमोनिया कॉज नहीं कर पाता, it is non virulent, ये जहरीला नहीं है, बीमारी कॉज करने वाला नहीं है। लेकिन दूसरा जो स्ट्रेन था मेरे भाई, एस स्ट्रेन, ये बीमारी कॉज करता था, ये वायरुलेंट था। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर स्मूथ पॉलीसेकेराइड का कोट था, और किसी चीज के ऊपर अगर कोट लगा हुआ है, it is more protective, तो हमारी बॉडी के इम्यून सिस्टम से बच जाएगा क्योंकि इसने कोट ओढ़ा हुआ है, और हमारी बॉडी की बैंड बजा देगा और न्यूमोनिया कॉज कर देगा। तो ग्रिफिथ साहब ने जब देखा कि चूहे पे मैंने एस स्ट्रेन जब डाला तो एस स्ट्रेन तो वायरुलेंट होता है, तो चूहा मर जाना चाहिए था, मर गया। यहां तक सब चीजें सही चल रही हैं। चूहे में जब आर स्ट्रेन डाला तो आर स्ट्रेन तो सेफ था, तो चूहा बच जाना चाहिए था, बिल्कुल चूहा बच गया। फिर इन्होंने हीट किल कर दिया एस स्ट्रेन को, यानी एस स्ट्रेन जो था उसको इनएक्टिवेट कर दिया। अब एस स्ट्रेन जानलेवा था लेकिन इनएक्टिव है तो माइस बच जाना चाहिए था, बिल्कुल बच गया। फिर इन्होंने कहा कि यार आर स्ट्रेन में भी माइस बच जाता है, वो भी जानलेवा नहीं है, एस स्ट्रेन में भी माइस बच जाता है, वो भी जानलेवा नहीं है अगर हीट किल्ड है तो। अगर मैं इन दोनों चीजों को मिला देता हूं, दोनों ही जानलेवा नहीं है, अगर मैं इन दोनों चीजों को मिला देता हूं तो माइस जिंदा रहना चाहिए। इन्होंने देखा कि जब हीट किल्ड एस स्ट्रेन को मिलाया नॉर्मल आर स्ट्रेन के साथ तो माइस मर गया।
और उसके हार्ट से किस प्रकार के सेल्स देखने को मिले? जिंदा एस स्ट्रेन सेल्स देखने को मिले। हमने हीट किल कर दिया था इनको, लेकिन जिंदा एस स्ट्रेन देखने को मिले। तो ग्रिफिथ साहब ने कहा कि यहां पर ये जो आर स्ट्रेन है यही ट्रांसफॉर्म हो गए हैं एस स्ट्रेन के अंदर, क्योंकि एस स्ट्रेन तो आपने हीट किल कर दिए है ना, लेकिन यहां पर इसका dna जो था ये एक्टिवेटेड रह गया, ये एक्टिवेटेड dna घुसा आर स्ट्रेन के अंदर, और अब आर स्ट्रेन के अंदर एस स्ट्रेन वाले बैक्टीरिया का dna है तो वो अपने मन मुताबिक प्रोटीन्स बनवा सकता है। <coughs> सॉरी, अपने मन मुताबिक प्रोटीन्स बनवा सकता है, अपने मन मुताबिक और चीजें भी बनवा सकता है। तो आर स्ट्रेन यहां पर ट्रांसफॉर्म हो गया एस स्ट्रेन में, इसीलिए आपको जिंदा एस स्ट्रेन बैक्टीरिया देखने को मिले माइस के हार्ट से। तो यहां पर इन्होंने कहा कि भाई ट्रांसफॉर्म हो गए हैं R strain bacteria S strain bacteria में, पर इन्होंने कुछ बताया नहीं कि भाई dna जेनेटिक मटेरियल है या आरएनए है या प्रोटीन है, ऐसी तो कोई बात हुई ही नहीं। बाद में आपके तीन अलग अलग साइंटिस्ट आए जिनका नाम था एवरी, मैक्लियोड और मैककार्टी। इन्होंने क्या कहा? इन्होंने कहा कि हम दो सेल्स लेंगे, है ना, और इनमें हम अलग अलग केमिकल्स को जाने से रोकेंगे। जैसे ये एक सेल है, ये दूसरा सेल है, इस एक सेल से अगर dna यहां पर जा रहा है तो ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है, है ना, ये बात हमें पता है, आज के दिन में पता है, उस टाइम पे नहीं पता थी। इन्होंने क्या कहा, हम dna को जाने से रोकेंगे और असर देखेंगे। सबसे पहले इन्होंने क्या कहा कि यहां पर dna जा रहा है, आरएनए जा रहा है, प्रोटीन को इन्होंने रोक लिया, प्रोटीन नहीं भेजा इस सेल में, dna आरएनए तो पहुंच गए, dna क्या करा देगा इसको, आपका ट्रांसफॉर्म करा देगा, ये एस स्ट्रेन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इन्होंने कहा कि अगर हम प्रोटीन को जाने से रोक लेते हैं तब भी हमारा काम हो रहा है, यानी protein is not the genetic material, क्योंकि प्रोटीन को रोक लोगे तब भी काम होगा ही होगा, तब भी ट्रांसफॉर्मेशन हो ही रही है, यानी प्रोटीन ट्रांसफॉर्मेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है। फिर इन्होंने प्रोटीन को भेजा, dna को भेजा, आरएनए को जाने से रोक लिया, फिर भी ट्रांसफॉर्मेशन हुई क्योंकि dna तो पहुंच गया है। तो इन्होंने बताया कि आरएनए भी जेनेटिक मटेरियल नहीं है क्योंकि उसको भी जाने से रोका तो ट्रांसफॉर्मेशन पे कोई फर्क नहीं पड़ा, यानी RNA was also not responsible for transformation. अगली बार क्या किया इन्होंने, dna को जाने से रोक लिया, प्रोटीन और आरएनए को जाने दिया, dna को जाने से रोक लिया, तो ट्रांसफॉर्मेशन नहीं हुई, क्योंकि ट्रांसफॉर्मेशन तो dna के कारण होती है, हमें आज के दिन में पता है। यहां पर इन्होंने इनडायरेक्टली प्रूफ कर दिया कि dna को जब आप आर स्ट्रेन से एस स्ट्रेन में, मतलब एस स्ट्रेन से आर स्ट्रेन में नहीं जाने देते तो आपका ट्रांसफॉर्मेशन होती ही नहीं है। यानी वो चीज जो एस स्ट्रेन से आर स्ट्रेन में निकल करके आ रही थी वो क्या थी, dna थी।
ये इन्होंने प्रूफ किया, पर साइंटिस्ट बहुत ज्यादा कन्विंस नहीं हुए। क्यों? क्योंकि हम प्रोटीन को डाइजेस्ट कर रहे थे, जाने से रोक रहे थे, आरएनए को डाइजेस्ट करने कर रहे थे, जाने से रोक रहे थे, dna को डाइजेस्ट कर रहे थे, जाने से रोक रहे थे। आपको पता है ये जो जाने से रोकने के लिए एंजाइम्स हम लोग इस्तेमाल कर रहे थे, ये भी तो सारे प्रोटीन थे। तो साइंटिस्ट ऐसे बोले, हंसने लगे इनफैक्ट कि यार आप ये प्रूफ करना चाह रहे हो कि protein is not the genetic material, और आप ये चीज प्रोटीन के बिना भी प्रूफ नहीं कर पा रहे हो, तो क्या गुंडा बनेगा रे तू, क्या एक्सपेरिमेंट किया है भाई, जहां पर आपको प्रोटीन की तो एकदम मस्ट नीड है, आप उसके बिना एक कदम आगे नहीं बढ़ा पा रहे हो। ऐसा एक्सपेरिमेंट करो जिसमें प्रोटीन यूज ना हो और उसमें प्रूफ करो कि DNA is the genetic material, तब मानेंगे। तब आपके हर्शी एंड चेज साहब का एक्सपेरिमेंट आया। ये अनइक्विवोकल प्रूफ था, इससे बाकी सारे साइंटिस्ट के मुंह बंद हो गए। ये एकदम बढ़िया प्रूफ था। यहां पर इन्होंने यूज किया आपके बैक्टीरियोफेज को, बैक्टीरियोफेज को इन्फेक्ट कराया बैक्टीरिया के ऊपर, और इन्होंने देखने की कोशिश की कि क्या ऐसी चीज है बैक्टीरियोफेज की जो बैक्टीरिया को जाके इन्फेक्ट करती है। भाई जो चीज बैक्टीरिया के अंदर घुस पा रही है इन्फेक्शन करने के लिए वही जेनेटिक मटेरियल है, जो चीज बाहर रह गई वो जेनेटिक मटेरियल हो ही नहीं सकती, क्योंकि वायरस को अगर मौका मिलेगा कि भाई एक ही चीज अंदर भेजनी है तो क्या भेजेगा, अपना जेनेटिक मटेरियल भेजेगा, जिससे वो बैक्टीरिया की पूरी मशीनरी को अपने कंट्रोल में ले सके, क्योंकि ये ताकत सिर्फ जेनेटिक मशीनरी को कंट्रोल में लेने की जेनेटिक मटेरियल के पास ही होती है, और कोई मॉलिक्यूल ये काम नहीं कर सकता। तो यहां पर इन्होंने देखा कि भाई बाहर का जो प्रोटीन है ना इस बैक्टीरियोफेज का, ये सल्फर से लेबल कर देते हैं, रेडियो एक्टिव सल्फर से, एस पैंतीस से, और एक अलग बैक्टीरियोफेज लिया, इसमें प्रोटीन तो आपका नॉर्मल था, यहां पर ऐसे बोले भाई dna को अलग से लेबल कर देते हैं, dna को अलग से लेबल करते हैं पी थर्टी टू से आपका फॉस्फोरस बत्तीस से। तो बोले ठीक है, इसको बैक्टीरिया पे इन्फेक्ट कराया तो देखा कि रेडियो एक्टिव प्रोटीन बाहर पड़ा हुआ है, नॉर्मल dna अंदर चला गया। और इसको जब बैक्टीरिया पे इन्फेक्ट कराया तो देखा रेडियो एक्टिव dna अंदर चला गया है, प्रोटीन बाहर पड़ा है, यानी दोनों केसेस में dna ही अंदर जाता है। तो आपको पता लग गया कि DNA is the genetic material. तो आपने ये भी प्रूफ कर दिया, यहां से रेडियो एक्टिव चीजों को आप जल्दी ट्रैक कर सकते हो, यहां से आपने ये प्रूफ किया कि प्रोटीन अंदर नहीं घुसा, रेडियो एक्टिव माल बाहर ही है बैक्टीरिया के सेल के। और यहां से आपने ये प्रूफ किया कि dna ही अंदर जाता है, radio active material bacteria cell के अंदर देखने को मिल रहा है। तो DNA is the genetic material, ये बात प्रूफ हो गई। अगर आप देखें जेनेटिक मटेरियल को तो प्रॉपर्टी क्या-क्या होनी चाहिए, it should be able to replicate. क्या dna खुद की कॉपी बना सकता है? आज ही बनाकर देखेंगे dna रेप्लिकेशन के प्रोसेस से, यस, तो it can be a genetic material. क्या आरएनए खुद की कॉपी बना सकता है? बिल्कुल बना सकता है। तो दोनों काम कर सकते हैं। ये स्टेबल, dna ज्यादा स्टेबल होता है आरएनए से, क्योंकि आरएनए जो है कैटलिस्ट का भी काम करता है, इसे राइबोजाइम कहा जाता है।
तो आरएनए बहुत ही ज्यादा अनस्टेबल मॉलिक्यूल है, बहुत रिएक्टिव मॉलिक्यूल है, क्योंकि उसके पास एक ऑक्सीजन ज्यादा है, उसमें राइबोज शुगर है। dna में डीऑक्सीराइबोज शुगर है, एक एक्टिव ऑक्सीजन हमने निकाल लिया है, तो ज्यादा स्टेबल कौन है? dna. यही आपकी सबसे मेन प्रॉपर्टी है जो dna को अधिकतर ऑर्गेनिजम्स में जेनेटिक मटेरियल बनाती है। सेल म्यूटेट स्लोली, धीरे धीरे म्यूटेट करे। आरएनए तो बहुत जल्दी जल्दी म्यूटेट करता है क्योंकि अनस्टेबल है, लेकिन dna स्लोली म्यूटेट करता है, इसीलिए बेटर जेनेटिक मटेरियल है। और एक्सप्रेस करे अपने आप को, dna पहले आरएनए बनाता है, फिर आपका प्रोटीन बनाता है, तो protein is the ultimate form of expression, तो अपने आप को dna एक्सप्रेस कर सकता है। आरएनए डायरेक्टली प्रोटीन बना सकता है, तो वो भी अपने आप को एक्सप्रेस कर सकता है। यानी दोनों जेनेटिक मटेरियल हैं, लेकिन सिर्फ ये स्टेबिलिटी वाले पॉइंट की वजह से DNA is better genetic material ऐसा आपका कहा जाता है, और दुनिया के अधिकतर ऑर्गेनिजम्स में यही हमने देखा भी है। तो dna आपका रेप्लिकेशन प्रोसेस से अपनी रेप्लिका बना सकता है, कॉपी बना सकता है। dna आपका ट्रांसक्रिप्शन से आरएनए में कन्वर्ट हो सकता है और ट्रांसलेशन से प्रोटीन में भी कन्वर्ट हो सकता है। इसे central dogma scheme of molecular biology कहा जाता है। सी फॉर सेंट्रल डॉगमा, ये स्कीम दी थी सी फॉर क्रिक ने, वॉटसन और क्रिक में से क्रिक साहब ने ये स्कीम दी थी। अब अगर आप देखें पहला स्टेप that is replication, तो ये सेमी कंजर्वेटिव होता है, यानी अगर कोई dna रेप्लिकेट कर रहा है तो ये सेमी कंजर्वेटिवली रेप्लिकेट करेगा। यानी dna अगर रेप्लिकेट कर रहा है तो इसके दो स्ट्रैंड हैं, यहां पर दोनों स्ट्रैंड हमने हरे बनाए, ये दोनों क्या है? पेरेंटल स्ट्रैंड है, पहले से प्रेजेंट है। ये दोनों स्ट्रैंड सेपरेट हो जाएंगे, एक हरा स्ट्रैंड यहां पर आया, एक हरा स्ट्रैंड यहां पर आया, एक नया स्ट्रैंड यहां पर बना सफेद कलर का, एक नया स्ट्रैंड यहां पर बना सफेद कलर का। यानी अगर आप इनमें देखें तो एक स्ट्रैंड नया यानी 50% dna नया और एक स्ट्रैंड पुराना यानी 50% dna पुराना, तो सेमी यानी आधा कंजर्व कर लिया है आपने dna और आधा नया बनाया है, है ना। तो आधा जो हरा वाला पार्ट था ये तो आपने कंजर्व रखा, आधा नया तैयार किया है, आधा हरा वाला कंजर्व रखा, आधा आपने नया तैयार किया है। This is called as semi conservative model of DNA replication. इसको प्रूफ किन्होंने किया था एक्सपेरिमेंट से? मेसेल्सन एंड स्टाल ने ई कोलाई में। और यूकैरियोट्स में किन्होंने आपका कंफर्म किया था? टेलर साहब ने फाबा बीन्स में यानी वीसिया फाबा में एक्सपेरिमेंट किया था रेडियो एक्टिव थाइमिडीन को यूज करके। मेसेल्सन एंड स्टाल ने क्या यूज किया? हैवी नाइट्रोजन। नाइट्रोजन 15 है यहां पे, नाइट्रोजन 16 नहीं है, तो it's not radioactive nitrogen, heavy nitrogen. क्या किया? एस्चेरिचिया कोलाई को ऐसी जगह पर रखा जहां पर खाने के लिए सिर्फ हैवी नाइट्रोजन ही है, कुछ दिया ही नहीं मल्टीपल जनरेशन तक, तो उसकी बॉडी में जितनी भी चीजें बनी वो हैवी नाइट्रोजन की ही बनी। सारे dna के नाइट्रोजनस बेसेस, सारे प्रोटीन के अमीनो एसिड्स, सारे के सारे आपके हैवी नाइट्रोजन से ही बने। तो यहां पर इसकी बॉडी में जितना भी dna है उसमें एन फिफ्टीन, एन फिफ्टीन ही सारे स्ट्रैंड्स बने हुए हैं। तो यह है आपका एन फिफ्टीन।
अब इसको नॉर्मल दुनियादारी में ले आए जहां पर यूजुअली N14 पाया जाता है। तो 20 मिनट में जब ई कोलाई ने डिवाइड किया तो देखा गया कि भाई यहां पर एक स्ट्रैंड हरा है, एक स्ट्रैंड सफेद है। कैसे पता लगा? भाई ये आपके हैवी नाइट्रोजन है N15, तो जब आप डेंसिटी नाप रहे थे तो हैवी यानी नीचे की साइड आपका ये बैंड बना। अगर आप यहां पर नाप रहे हो तो एक स्ट्रैंड N14, एक स्ट्रैंड N15, एक स्ट्रैंड N14, एक स्ट्रैंड N15, तो हाइब्रिड आपकी डेंसिटी आएगी, तो बीच में आपका बैंड आना चाहिए था, बीच में ही आया। फिर देखिए ये दोनों के दोनों dna है, 20 मिनट बाद फिर इकोलाई डिवाइड करेगा, ये हरा स्ट्रैंड और ये सफेद स्ट्रैंड सेपरेट, हरा स्ट्रैंड यहां, सफेद स्ट्रैंड यहां, ये हरा स्ट्रैंड और सफेद स्ट्रैंड सेपरेट, हरा स्ट्रैंड यहां, सफेद स्ट्रैंड यहां, और अब आसपास N14 है तो सफेद स्ट्रैंड यहां, सफेद स्ट्रैंड यहां, सफेद स्ट्रैंड यहां, सफेद स्ट्रैंड यहां। तो अब क्या बने, दो आपके एकदम सफेद स्ट्रैंड वाले N14 N14 यानी लाइट हल्के, और दो आपके हाइब्रिड बने N14 N15 N14 N15 यानी मीडियम डेंसिटी के। ये बात भी डेंसिटी ग्रेडियंट से प्रूफ हो गई। यानी ये डेंसिटीज आपकी सिर्फ तभी आ सकती हैं जब एक स्ट्रैंड नया बन रहा हो, एक स्ट्रैंड पुराना बन रहा हो, और इसी को semi conservative mode of replication कहा जाता है। तो मेसेल्सन एंड स्टाहल ने ये बात प्रूफ करी ई कोलाई में with the use of heavy isotope of nitrogen, and Taylor साहब ने और उनके कुछ कलीग्स ने ये बात प्रूफ की वीसिया फाबा में यानी फाबा बीन्स में with the help of use of radioactive thymidine. ठीक है, अब एक्चुअल रेप्लिकेशन मशीनरी पे आ जाते हैं। क्या क्या लगता है यहां पे? dna पॉलीमरेज नाम का एंजाइम लगता है, dna पॉलीमरेज dna को पॉलीमराइज कराने वाला, नया dna बनाने वाला, एंड ओआरआई यानी ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन। ये जो रेप्लिकेशन है ना, इसका ओरिजिन कहीं भी रैंडम जगह से आप नहीं कर सकते, एक पॉइंट है जिसको स्टार्ट पॉइंट कहा जाता है, वहीं से आपका dna रेप्लिकेट होना स्टार्ट होगा। तो यहां पर मैंने आपके लिए इजी कर दिया है, एक डायग्राम तैयार कर दिया है। ये आपके दो स्ट्रैंड ऑफ dna है, है ना, दो स्ट्रैंड ऑफ dna है। तो इस dna को हमें रेप्लिकेट करना है, इसकी कॉपी बनानी है। तो ये dna क्या करेगा, खुलना शुरू हो जाएगा, क्योंकि यहां पर एक एंजाइम आता है जिसका नाम है हेलिकेज। हेलिकेज मतलब हेलिक्स को खोलने वाला। तो यहां पर यह खुलता जाएगा और एक कांटे जैसी आपको शक्ल देखने को मिलेगी। इसको क्या कहा जाता है, इस कांटे को क्या कहा जाता है, रेप्लिकेशन फोर्क। एक कांटे जैसी स्ट्रक्चर बन रही है रेप्लिकेशन के दौरान बनने वाली इस फोर्क लाइक स्ट्रक्चर को रेप्लिकेशन फोर्क हम कह रहे होते हैं। तो हेलिकेज इस साइड में मूव कर रहा है, यानी एक जिपर की तरह है। जैसे आप चेन खोलते हो ना बैग की, तो इस तरीके से मैं इस हेलिकेज को यहां मूव कर रहा हूं, तो ये आपका dna खुलता रहेगा। अब dna एकदम 5 प्राइम टू 3 प्राइम डायरेक्शन में आपका क्या करता है, सिंथेसाइज होता है। तो यहां पे 3 प्राइम है, तो यहां पे 5 प्राइम आएगा, इसका कॉम्प्लीमेंट्री 5 प्राइम टू 3 प्राइम। जैसे जैसे dna खुलता जाएगा उतना उतना ये एकदम एक झटके में ही रेप्लिकेट करता जाएगा और खुलता जाएगा और रेप्लिकेट करता जाएगा, क्योंकि 5 प्राइम टू 3 प्राइम डायरेक्शन में ही है तो कोई ब्लॉकर नहीं है। लेकिन पहले dna इतना खुला तो यहां पर तो 5 प्राइम टू 3 प्राइम इतना ही टुकड़ा बन पाएगा।
फिर dna इतना खुला तो ये टुकड़ा आपका पहले का था, यहां से यहां तक का ही टुकड़ा बन पाएगा, यानी छोटे-छोटे कई टुकड़े होंगे इस स्ट्रैंड पे, क्योंकि पोलैरिटी अपोजिट है। यहां तो आपका 5 प्राइम टू 3 प्राइम इस डायरेक्शन में है, यहां आपका 5 प्राइम यहां पर है, तो यहां एक प्राइमर लगाना पड़ेगा और इतना छोटा सा टुकड़ा बनाना पड़ेगा, फिर यहां पे प्राइमर लगाना पड़ेगा, इतना छोटा सा टुकड़ा फिर बनाना पड़ेगा, एंड सो ऑन। तो यहां पर मल्टीपल टुकड़े बनते हैं, इसीलिए इसे लैगिंग स्ट्रैंड कहा जाता है। जितना dna खुलेगा उतना ही यहां पर आपका छोटे-छोटे टुकड़े बनते जाएंगे, इट इज लैगिंग स्ट्रैंड। और यहां पर अगर आप देखेंगे तो एक कंटिन्यूअसली सिंथेसाइज होने वाला टुकड़ा जो है इसे लीडिंग स्ट्रैंड कहा जाता है। तो आपका सेमी कंजर्वेटिव तो है dna रेप्लिकेशन, सेमी डिसकंटिन्यूअस भी है। एक स्ट्रैंड कंटिन्यूअस बनता है, एक स्ट्रैंड डिसकंटिन्यूअस बनता है। ये जो छोटे-छोटे टुकड़े हैं इन्हें ओकाजाकी फ्रेगमेंट कहा जाता है, और इन ओकाजाकी फ्रेगमेंट को बाद में हम ग्लू की मदद से जोड़ देते हैं, यानी dna लाइगेज की मदद से जोड़ देते हैं, जो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बना देता है। और कंप्लीट आपका ये जितने भी टुकड़े होंगे ये भी एक स्ट्रैंड बना देंगे नया, और ये कंप्लीट एक टुकड़ा होगा ये भी एक स्ट्रैंड बना देगा नया। ये आपका dna रेप्लिकेशन यहाँ पर खत्म हो जाएगी। आपका dna पॉलीमरेज यहाँ पर इस डायरेक्शन में जाता जा रहा है और यहाँ पर आपको मल्टीपल प्राइमर्स की आवश्यकता होगी। जब जब dna आपका नया बनना स्टार्ट होगा छोटे-छोटे टुकड़ों में नए-नए प्राइमर्स मिलेंगे। हर बार dna सिंथेसिस को दोबारा से इनिशिएट करना पड़ेगा, जिससे काफी सारे छोटे-छोटे टुकड़े बने। ये प्रोसेस बहुत फास्ट होता है क्योंकि dna पॉलीमरेज आपका हर सेकंड में हजारों न्यूक्लियोटाइड्स ऐड कर रहा होता है। इस हिसाब से आपके पहले दो स्ट्रैंड थे, अब ये स्ट्रैंड बन जाएगा इसके साथ, और ये छोटे-छोटे जो टुकड़े हैं इनको जोड़ के एक स्ट्रैंड बन जाएगा इनके साथ, तो टोटल चार स्ट्रैंड हो जाएंगे at the end of the day. अब आपने dna की कॉपी कर ली है। dna कभी भी कॉपी होता है तो पूरा ही कॉपी होता है, जैसा सेल डिवीजन के टाइम पे हो रहा होता है। dna की कॉपी आप कंप्लीट करेंगे, लेकिन सारे जीन्स की आवश्यकता आपको एक साथ नहीं पड़ती। मेरे पेनक्रियाज में अगर मुझे अभी इंसुलिन बनाने की जरूरत है तो सिर्फ इंसुलिन के जीन को मैं एक्टिवेट करूंगा, उसको आरएनए में कन्वर्ट करूंगा, उसको प्रोटीन में कन्वर्ट करूंगा, सिर्फ इंसुलिन बनवाऊंगा। मैं सारे के सारे जीन्स को एक्टिवेट नहीं करूंगा। It's a very energy consuming process. इसीलिए आप आरएनए को है ना एक छोटे से टुकड़े के फॉर्मेट में भी बना सकते हैं। जरूरी नहीं है आप पूरा ही आरएनए बनाएं, जितना लंबा dna है उतना बड़ा ही, नहीं, आपको जितने की जरूरत है आप उतना आरएनए बना सकते हैं। तो आपकी ट्रांसक्रिप्शन जो है एक ट्रांसक्रिप्शनल यूनिट में हो सकती है, एक छोटी सी यूनिट में भी हो सकती है, है ना। तो यहां पर देखिए दोनों स्ट्रैंड dna के आरएनए नहीं बना रहे होते, क्योंकि आरएनए सिंगल स्ट्रैंडेड है, तो एक ही स्ट्रैंड dna का आरएनए बनाएगा। क्योंकि दोनों स्ट्रैंड dna के अगर आरएनए बनाएंगे तो सेम सेम तरीके का ही आरएनए बनेगा, एक दूसरे से कॉम्प्लीमेंट्री। डबल स्ट्रैंडेड आरएनए साथ आकर चिपक जाएगा और डबल स्ट्रैंडेड आरएनए पे राइबोसोम बाइंड नहीं करता, कोई प्रोटीन सिंथेसिस नहीं होगी, है ना। और पूरा कंप्लीट dna भी आरएनए में कन्वर्ट नहीं होता, आपको जितने की जरूरत है आप उतना कन्वर्ट कर लीजिए। जैसे इस बोर्ड जितना लंबा dna है, पर मुझे इतने को ही आरएनए में कन्वर्ट करना है, तो ये मेरी ट्रांसक्रिप्शनल यूनिट है। इसकी शुरुआत में लगा रहता है प्रमोटर, एंड में टर्मिनेटर।
ठीक है। और यहां पर बीच में जो dna है प्रमोटर टर्मिनेटर के बीच, जिसको मुझे आरएनए में कन्वर्ट करना है, ये क्या है हमारा स्ट्रक्चरल जीन है, इसको मुझे आरएनए में कन्वर्ट करना है। तो मेरे पास दो स्ट्रैंड है, मैं ये कैसे डिसाइड करूंगा कि मुझे किस स्ट्रैंड को आरएनए में कन्वर्ट करना है? भाई dna और RNA synthesis 5 prime to 3 prime he take place करती हैं। अब देखो यहां पे 3 प्राइम है, यहां पे आपका जो स्ट्रैंड बनेगा ये 5 प्राइम टू 3 प्राइम बनेगा, है ना। 5 प्राइम पे प्रमोटर आ रहा है, यानी यहां से शुरुआत होनी चाहिए। 3 प्राइम पे टर्मिनेटर आ रहा है, यानी यहां पे प्रोसेस एंड होना चाहिए। ये तो अच्छी बात है, मैच कर रही हैं चीजें, तो it is called as template strand. इसको आप आरएनए में कन्वर्ट करोगे। ये वाला जो है आरएनए में कन्वर्ट नहीं हो पाएगा, क्योंकि यहां पर ये स्ट्रैंड है main 5 prime to 3 prime, यहां पर इस डायरेक्शन में आएगा 5 प्राइम टू 3 प्राइम। भाई जहां से आपको शुरुआत करनी है वहीं पर टर्मिनेटर बैठा है, तो आप शुरुआत थोड़ी कर पाओगे। इसलिए आपका टेम्पलेट स्ट्रैंड वो होता है जो आप आरएनए में कन्वर्ट कर रहे होते हो। और कोडिंग स्ट्रैंड, इसका दिल रखने के लिए इसका नाम कोडिंग स्ट्रैंड कह दिया है, किसी चीज के लिए कोड नहीं करता, इसको हम फ्रेम ऑफ रेफरेंस मानते हैं। मतलब कोडिंग स्ट्रैंड वो स्ट्रैंड है जिसके 5 प्राइम पे प्रमोटर है, जिसके 3 प्राइम पे टर्मिनेटर है। ये बात है आपके कोडिंग स्ट्रैंड की, और इसके अलावा इसका कोई मतलब नहीं है। मेन जो है आपका जो आरएनए में कन्वर्ट होगा ये है टेम्पलेट स्ट्रैंड। तो बैक्टीरिया में ट्रांसक्रिप्शन कैसे होती है? आपका ये जो टेम्पलेट स्ट्रैंड है, अब यहां पर आपका प्रमोटर है, इस P फॉर प्रमोटर पे कौन बाइंड करता है? P फॉर पॉलीमरेज बाइंड करता है। कौन सा polymerase? DNA dependent RNA polymerase, यानी dna को पढ़ करके आरएनए बनाने वाला। तो अब यहां पर आपका पॉलीमरेज बाइंड कर गया है। अब ये पॉलीमरेज पहले सिग्मा से बाइंड करता है, सिग्मा फैक्टर इनिशिएशन कराता है, यानी यहां पर dna को पढ़ पढ़ के आरएनए हम लोग बनाना स्टार्ट कर देंगे, इनिशिएशन। अगर ये अकेला है तो इलोंगेशन कराएगा, यानी अगर आरएनए पॉलीमरेज आकर के बैठा, इसको सिग्मा फैक्टर की जरूरत है जो सेल्फ स्टार्ट लगवा देगा, स्टार्ट करा देगा प्रोसेस को सिर्फ, फिर सिग्मा फैक्टर हट जाएगा और आपका मेन आरएनए पॉलीमरेज बचेगा जो dna से आरएनए बनाएगा। और जब एंड में टर्मिनेटर के पास पहुंच जाएगा आपका आरएनए पॉलीमरेज, तो पता लग जाएगा प्रोसेस एंड करना है, तो एक फैक्टर यहां पर आएगा, इसे रो फैक्टर बोलते हैं, रो फैक्टर टर्मिनेशन कराता है। यानी जब पॉलीमरेज पे सिग्मा फैक्टर बाइंडेड है तो ये इनिशिएशन कराएगा, जब रो फैक्टर बाइंडेड है तो टर्मिनेशन कराएगा, जब कोई नहीं है अकेला है तो ये इलोंगेशन कर रहा होगा। यानी होल सोल बैक्टीरिया के अंदर एक ही एंजाइम है आरएनए पॉलीमरेज, जो सारे के सारे काम कराता है। और बैक्टीरिया में जीन पॉलीसिस्ट्रॉनिक होते हैं, बैक्टीरिया प्रोकैरियोट है तो P for prokaryote, P for polycistronic, यानी आप मल्टीपल जीन्स एक ही स्विच से एक्टिवेट कर सकते हो। पॉलीसिस्ट्रॉनिक, पॉली मतलब बहुत सारे, सिस्ट्रॉन्स मतलब आपकी ऐसे dna के पार्ट्स जो प्रोटीन बना रहे होते हैं, आरएनए बना रहे होते हैं, उन्हें सिस्ट्रॉन कहा जाता है। तो आप एक ही स्विच दबाओगे तो मल्टीपल सिस्ट्रॉन्स आपके एक्टिवेट हो जाएंगे, आपके एक्सप्रेस करने लगेंगे। हमारे अंदर यानी यूकैरियोट्स के अंदर मोनोसिस्ट्रॉनिक अरेंजमेंट होती है, एक स्विच से एक ही बल्ब जलेगा, राइट। तो बहुत ही अच्छी खासी मशीनरी आपके प्रोकैरियोट्स में देखने को मिलती है। अगर आप यूकैरियोट में ट्रांसक्रिप्शन देखें तो यहां पे दो मेजर प्रॉब्लम्स हैं। पहला कि यहां पर एक ही पॉलीमरेज नहीं है, मल्टीपल पॉलीमरेज है, तीन पॉलीमरेज देखने को मिलते हैं। सेकंड, यहां पर बैक्टीरिया के अंदर कोई इंट्रॉन्स नहीं होते, यानी कोई नॉन कोडिंग सीक्वेंसेस नहीं होते आरएनए में, सारा आरएनए काम का है। हमारे अंदर बहुत सारा जंक यहां पर देखने को मिलता है, काफी सारे ऐसे सीक्वेंस देखने को मिलते हैं जो किसी काम आते ही नहीं है, इन्हें हम इंट्रॉन कहा करते हैं। तो इन इंट्रॉन्स को भी हमें एडिशनली हटाना होता है, यानी dna को आप आरएनए में कन्वर्ट करोगे तो जितना भी dna है वो आरएनए में कन्वर्ट हो जाएगा, चाहे काम का हो चाहे बिना काम का हो। इसमें से बिना काम का आरएनए हमें हटाना होता है। तो ये जो आपका ओवरऑल स्ट्रक्चर बनता है इसे हेट्रोजीनियस न्यूक्लियर आरएनए कहते हैं, एचएनआरएनए। इसकी प्रोसेसिंग करनी पड़ती है, तब जाके आपका एमआरएनए या मैसेंजर आरएनए तैयार होता है। तो इसमें आप तीन मेजर चीजें कर रहे होते हैं, राइट। सबसे पहले आप कैप लगाओगे फाइव प्राइम एंड पे, जिससे पता लग जाए हाँ भाई यहां से यहां तक हमारा आरएनए है। आपने क्या कर दिया, दोनों एंड पे कैपिंग और टेलिंग कर दी। कैप किस चीज की लगाओगे, ग्वानोसाइन ट्राइफॉस्फेट की। क्या है, जीटीपी है, एटीपी जीटीपी सुना है ना, ये जीटीपी है, बस इस पे मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है, तो ये थोड़ी अनयूजुअल फॉर्म ऑफ जीटीपी है। नॉर्मल जीटीपी में मिथाइल ग्रुप नहीं होता, यह methyl GTP, methyl guanosine triphosphate, इसकी टोपी पहना देते हो फाइव प्राइम एंड पे, और पीछे आप टेल लगा देते हो पॉलीएडिनाइलेट की, यानी 200 से 300 ए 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 आप ऐड करते चले जाते हो, तो आपका पॉलीएडिनाइलेट की बहुत लंबी टेल आप लोग यहां पर बना रहे होते हो। एंड इंट्रॉन्स यानी ये जो बिना काम के सीक्वेंसेस थे ये भी आप रिमूव करते हो। इस रिमूवल के प्रोसेस को स्प्लाइसिंग कहा जाता है। तो आपका एच एन आर एन ए से एम आर एन ए अब बनेगा, तो आपको प्रोसेसिंग करनी पड़ती है। प्रोकैरियोट्स में ऐसी कोई झंझट नहीं है। प्लस प्रोकैरियोट्स में एक ही पॉलीमरेज सारा काम करा रहा था, यहां पे आपके अलग-अलग आरएनए होते हैं, इनको बनाने के लिए अलग-अलग पॉलीमरेज लगते हैं। जैसे राइबोसोम का स्ट्रक्चर बनाने के लिए कौन चाहिए, राइबोसोमल आरएनए। तो ये स्ट्रक्चरल भी होता है, ये कैटालिटिक भी होता है, ये एंजाइम की तरह भी काम करता है, राइबोजाइम भी हो सकता है। सिमिलरली एमआरएनए जो कि आपका फर्दर प्रोटीन में कन्वर्ट होगा, ये तो आपका मेन आरएनए है। एंड टीआरएनए जो एज एन अडेप्टर काम करता है प्रोटीन सिंथेसिस के दौरान, अमीनो एसिड्स पकड़ पकड़ के लेके आता है, ये भी आपका बहुत ज्यादा जरूरी है। तो यहां पर एक सिंपल ट्रिक है, रैमेट। बहुत सारे जो एक जैसे क्लोन्स बनते हैं ना, उनके ग्रुप को रैमेट कहा जाता है, आर ए एम ई टी। तो यहां पर मेन अल्फाबेट्स क्या है आपके, आर एम और टी। किस सीक्वेंस में आ रहे हैं, वन टू थ्री। तो पॉलीमरेज वन जो है क्या बनाता है, R R N A. Polymerase two क्या बनाता है, एम आर एन ए। और पॉलीमरेज थ्री क्या बनाता है, T R N A. RAMET, R A M E T, तीनों अल्फाबेट वो भी एक सीक्वेंस में। एम आर एन ए और एच एन आर एन ए तो आपके सेम सेम सही है, दोनों आपका सेम पॉलीमरेज बना रहा होगा, पॉलीमरेज टू। आर आर एन ए की जितनी भी सब यूनिट है, अट्ठाईस S R R N A, अठारह S R R N A, five point eight S R R N A, ये कौन बना रहा होगा आपका पॉलीमरेज वन। एंड यहां पर T R N A, five S R R N A, एसएनआरएनए छोटे छोटे जो आरएनए है ये बना रहा होगा पॉलीमरेज थ्री। तो यहां पर ये दो एडिशनल कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। तीन प्रकार के आरएनए पॉलीमरेज हैं जो अलग अलग आरएनए बनाएंगे और तीन प्रकार से आपकी प्रोसेसिंग होगी। मिथाइल ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट की कैपिंग, आपकी पॉलीएडिनाइलेट की टेलिंग और स्प्लाइसिंग जिससे आप इंट्रॉन्स को रिमूव कर रहे होंगे। ये है आपका बेसिकली ट्रांसक्रिप्शन। अब ट्रांसलेशन में आप क्या करते हैं? ट्रांसलेशन में आप पहले कुछ कोड समझते हैं। जैसे कोई भी लैंग्वेज है उसको आपको ट्रांसलेट करना है किसी दूसरी लैंग्वेज में, तो आपको लैंग्वेजेस का ज्ञान तो होना चाहिए। अब genetic code भी कुछ ऐसा ही है। आप क्या कर रहे हो, dna की भाषा क्या थी? ए टी जी सी, चार ही कोड्स थे उसमें, चार ही अल्फाबेट्स थे, A T G C, adenine guanine thymine cytosine. RNA की भाषा क्या थी? A U G C, adenine uracil guanine cytosine. यहां पर क्या है, अमीनो एसिड की भाषा है प्रोटीन्स में, और 20 अलग अलग टाइप के अमीनो एसिड हैं। यानी dna में भी आपकी नाइट्रोजनस बेसिस की भाषा थी, आरएनए में भी आपकी नाइट्रोजनस बेसिस की भाषा थी, लेकिन यहां अब अमीनो एसिड्स की भाषा है, तो आपको कन्वर्ट करना होगा कि नाइट्रोजनस बेसिस जब मिलते हैं तो ये कौन सा अमीनो एसिड बनाते हैं, आपको समझना होगा। तो जॉर्ज गैमो साहब ने बताया कि आपके ये ट्रिपलेट होते हैं, तीन के पेयर में ये पाए जाते हैं, यानी तीन आपके जो नाइट्रोजनस बेसिस है मिल करके क्या बनाएंगे, एक आपका अमीनो एसिड तैयार कर रहे होंगे। कैसे पता लगा इनको ये? इन्होंने कहा कि अगर एक नाइट्रोजनस बेस एक अमीनो एसिड बनाता है, है ना, तो आपके चार ही अमीनो एसिड बन पाएंगे, क्योंकि चार नाइट्रोजनस बेस थे, पावर वन लगाओ आपके चार अमीनो एसिड बन पाएंगे। अमीनो एसिड है बीस। फिर उन्होंने कहा चलो दो दो के फॉर्मेट में ले लेते हैं, तो आपके सोलह ही बन रहे थे अमीनो एसिड, फिर भी चार कम पड़ गए। फिर इन्होंने जब तीन के फॉर्मेट में लिया तो सिक्सटी फोर बने। हाँ, जितनी जरूरत है उससे ज्यादा बन रहे हैं, तो इन्हें लगा कि हाँ तीन होने चाहिए। फिर इन्होंने वैलिडेशन करने की कोशिश करी और वैलिडेट करके पाया कि भाई तीन एक्सिस पे यूसीएजी सीक्वेंस में लिख लीजिए, UCAG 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 UCAG, और इन्हें मिला दीजिए, यहां वाला यू, यहां वाला यू और यहां वाला यू, क्या बना यू यू यू, यहां वाला यू, यहां वाला यू, यहां वाला सी, क्या बना यू यू सी, यहां वाला यू, यहां वाला यू, यहां वाला ए, क्या बना यू यू ए, यहां वाला यू, यहां वाला यू, यहां वाला जी, क्या बना यू यू जी। एंड इस तरीके से आप बनाएंगे, आपको 64 कोडॉन्स देखने को मिल जाएंगे। अब ये जो कोडॉन्स हैं इनकी कुछ प्रॉपर्टीज हैं दोस्त। इन 64 कोडॉन्स में से 61 तो आपके अलग अलग अमीनो एसिड तैयार कर रहे होते हैं। जैसे यहां पर लिखा हुआ है सी यू यू ल्यूसीन बनाएगा, सी यू ए ल्यूसीन बनाएगा, सी सी you proline बनाएगा, सी सी ए प्रोलीन बनाएगा। लेकिन यहां पर तीन ऐसे हैं जो किसी चीज के लिए, किसी अमीनो एसिड के लिए कोड नहीं करते। अगर इनमें से कोई आ जाता है आपका आरएनए के सीक्वेंस में, तो आपको पता लग जाता है कि अब प्रोटीन सिंथेसिस बंद करनी पड़ेगी। अगर मुझे यूएए मिल गया, इसका मतलब स्टॉप कोडॉन आ गया है, अब भाई प्रोटीन सिंथेसिस बंद। अगर मुझे यूएजी मिल गया, स्टॉप कोडॉन आ गया है, यूजीए मिल गया, स्टॉप कोडॉन आ गया है। तो तीन क्या है आपके स्टॉप कोडॉन है।
सिर्फ 64 में से 61 ही अमीनो एसिड के लिए कोड करते हैं, तीन आपके स्टॉप कोडॉन है। एयूजी आपका बहुत स्पेशल है, ये यहां पर लिखा हुआ है एयूजी। ये क्या करता है? ये आपका स्टार्ट कोडॉन है, यानी ये आपका स्टार्ट भी कराता है ट्रांसलेशन प्रोसेस को। तो अगर ये सबसे फर्स्ट पोजीशन पे आ रहा है तो स्टार्ट कोडॉन का काम करेगा, बीच में कहीं आ रहा है तो मिथायोनिन नाम का जो सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड है उसके लिए ये कोड कर रहा होता है, तो ये मिथायोनिन ऐड कर देगा। ये जो आपके कोड्स हैं ऑलमोस्ट यूनिवर्सल होते हैं, एक आधा एक्सेप्शन है, कुछ प्रोटोजोवंस हैं, हमारा माइटोकॉन्ड्रिया है, इनमें एक आधा कोड डिफरेंट होता है। अदरवाइज अगर हमारे अंदर you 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 phenyl alanine बना रहा है तो बैक्टीरिया में भी फिनाइल एलेनिन ही बना रहा होगा। ये डीजनरेट होते हैं और अनएम्बिगुअस होते हैं, ये बहुत काम का पॉइंट है, आराम से देखना। अनएम्बिगुअस मतलब कोई एम्बिग्यूटी नहीं है, कोई कंफ्यूजन नहीं है। सी यू यू है हमेशा ही ल्यूसीन बनाएगा, यू यू ए है हमेशा ही ल्यूसीन बनाएगा, यू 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 है हमेशा ही फिनाइल एलेनिन बनाएगा, कोई कंफ्यूजन नहीं है, अनएम्बिगुअस। लेकिन डीजनरेट भी है, लेकिन भैया ऐसा नहीं है कि ल्यूसीन सिर्फ सी यू जी ही बनाएगा, सी यू ए भी बना सकता है, सी you see भी बना सकता है, सी यू यू भी बना सकता है, यू यू जी भी बना सकता है, यू यू ए भी बना सकता है। यानी एक कोड हमेशा एक ही अमीनो एसिड के लिए कोड करेगा, बहुत सगा है, लेकिन एक अमीनो एसिड मल्टीपल कोडॉन से भी कोड हो रखा हो सकता है। जैसे यहां पर ये छह के छह कोडॉन ल्यूसीन ही बना रहे हैं, तो one amino acid can be coded by multiple codons, but one codon CUG हमेशा जिंदगी भर ल्यूसीन ही बनाएगा। ये बात एकदम कंफर्म्ड है, ये बात एकदम गारंटीड है, ये आपको देखने को मिलता है यहां पर genetic code. तो अब आरएनए का जो भी सीक्वेंस है, यहां पर आरएनए का जो भी सीक्वेंस आया, इसको पढ़ पढ़ के हम अमीनो एसिड लगाते जाएंगे। जैसे पहले ही आ गया आपका एयूजी, एयूजी मतलब प्रोसेस स्टार्ट, चलो भाई प्रोटीन सिंथेसिस स्टार्ट। फिर आ गया आपका सीसीयू, है ना, फिर आ गया आपका सीसीयू यानी प्रोलीन आ जाएगा, यहां पे टीआरएनए प्रोलीन लेकर के आ जाएगा, प्रोलीन हमारा पहला अमीनो एसिड हो गया। फिर आपका हो गया let's say CAC, तो हिस्टिडीन आ जाएगा। फिर हमारा हो गया यूसीयू, तो सेरीन आ जाएगा। फिर हमारा हो गया यूजीयू, तो आपका सिस्टीन आ जाएगा। फिर हो गया हमारा यूजीजी, तो ट्रिप्टोफैन आ जाएगा। फिर आ गया हमारा यहां पर यूएए यानी स्टॉप कोडॉन, तो यहां पर अब कोई अमीनो एसिड तो नहीं आएगा, स्टॉप कोडॉन है, तो यहां प्रोटीन सिंथेसिस बंद। तो बीच में जितने अमीनो एसिड्स आए उनके बीच में पेप्टाइड बॉन्ड बन जाएंगे, इसे हम प्रोटीन ट्रांसलेशन, प्रोटीन सिंथेसिस कह रहे होते हैं। तो ट्रांसलेशन में आप क्या करते हैं, आरएनए से प्रोटीन बनाते हैं। सबसे पहले आप क्या करेंगे, टीआरएनए की चार्जिंग करेंगे। टीआरएनए जो अलग-अलग अमीनो एसिड को लेकर के आता है, तो टीआरएनए की चार्जिंग करेंगे, यानी इसके ऊपर अमीनो एसिड आप जोड़ रहे होंगे, है ना। चार्ज टीआरएनए कहां आएगा, इनिशिएटर कोडॉन पे, यानी एयूजी के पास, कि भैया चलो प्रोसेस इनिशिएट करते हैं।
ठीक है, और ये बाइंड कर, बाइंड कर जाएगा स्मॉलर राइबोसोमल सब यूनिट से। तो आरएनए के पास सबसे पहले कौन आके जुड़ती है? स्मॉलर सब यूनिट ऑफ राइबोसोम आकर के जुड़ती है। ये स्मॉलर सब यूनिट ऑफ राइबोसोम जुड़ गई तो ये बड़ी सब यूनिट को भी बुलाएगी। इसके लिए इंपॉर्टेंट है मैग्नीशियम आयन। तो मैग्नीशियम आयन आया, छोटी और बड़ी सब यूनिट दोनों की दोनों आपकी जुड़ गई एमआरएनए के ऊपर। प्रोटीन फैक्ट्री जुड़ चुकी है, एमआरएनए है ही, इसको पढ़ पढ़ के ये राइबोसोम क्या करता रहेगा, अमीनो एसिड बनाता रहेगा। ये अमीनो एसिड कैसे पता लगेंगे, कौन कौन से लाने हैं, टीआरएनए पता करता रहेगा, अडेप्टर मॉलिक्यूल है ये। तो अमीनो एसिड जो है एक के बाद एक आते रहेंगे और एक दूसरे से कनेक्ट होते रहेंगे। राइबोसोम यानी 23 एस आर आर एन ए की जो यूनिट है ये इनके बीच में पेप्टाइड बॉन्ड बनाती रहेगी। आखिरी जब अमीनो एसिड जुड़ जाएगा उसके बाद स्टॉप कोडॉन आ जाएगा। स्टॉप कोडॉन आ गया मतलब प्रोसेस बंद। तो यहां पर एक रिलीज फैक्टर आता है, यानी आप जितना बड़ा प्रोटीन बना है उसको रिलीज तो करना है, चिपका थोड़ी रहेगा आरएनए से, इसीलिए उसको राइबोसोम से रिलीज करना, राइबोसोम की सब यूनिट्स को वापस फ्री करना, ये कौन कराता है, रिलीज फैक्टर। सारी चीजें अलग-अलग हो जाएंगी। आरएनए से हम लोगों ने प्रोटीन तो बना दिया, आरएनए भी अलग हो जाएगा। जो प्रोटीन फैक्ट्री जोड़ी थी दोनों सब यूनिट ऑफ राइबोसोम ये भी अलग हो जाएंगी। प्रोटीन जो नया बना है वो भी अलग हो जाएगा, राइट। ये सारी चीजें आपकी अलग हो जा रही होती हैं। तो what we have done over here, charging of tRNA, tRNA आ गया, इनिशिएटर कोडॉन पे जुड़ गया, यानी एमआरएनए पे जुड़ गया। अब जैसे ही ये काम होता है फटाफट स्मॉलर सब यूनिट ऑफ राइबोसोम आ जाती है। स्मॉलर सब यूनिट ऑफ राइबोसोम फिर कॉल करती है लार्जर सब यूनिट ऑफ राइबोसोम को, और इन दोनों की एसोसिएशन के लिए मैग्नीशियम आयन इंपॉर्टेंट है। अब प्रोटीन फैक्ट्री जुड़ चुकी है तो ये आरएनए को पढ़ना स्टार्ट कर देगी वन बाय वन, एक एक कोडॉन को पढ़ती रहेगी। टीआरएनए उस कोडॉन को समझ समझ के नए अमीनो एसिड लाते रहेंगे और उनके बीच में पेप्टाइड बॉन्ड बनते रहेंगे। तो जैसे जैसे राइबोसोम आरएनए में आगे बढ़ेगा प्रोटीन बनता जाएगा, अमीनो एसिड जुड़ते चले जाएंगे, और जैसे ही स्टॉप कोडॉन तक हम पहुंचेंगे बहुत सारे अमीनो एसिड जुड़ करके एक प्रोटीन बना चुके होंगे, वो प्रोटीन हो जाएगा release with the help of release factor. ये आपकी ट्रांसलेशन है। अब एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है हमारी किताब में, लैक ओपेरॉन। ओपेरॉन मतलब यहां पर एक ही स्विच है, जैसा मैंने आपको बताया था, पॉलीसिस्ट्रॉनिक अरेंजमेंट देखने को मिलती है, तो मल्टीपल जीन्स आपके एक साथ एक्सप्रेस करते हैं। तो यहां पे कॉमन प्रमोटर और ऑपरेटर है, एक ही प्रमोटर और ऑपरेटर है जो कई जीन्स को एक्सप्रेस करा देगा, कई जीन्स को प्रोटीन में कन्वर्ट कर देगा। और लैक ओपेरॉन मतलब यहां पर ये लैक्टोज ओपेरॉन की बात हो रही है, यहां पर मेन जो कंपोनेंट है वो है लैक्टोज शुगर। तो समझ लीजिए कोई बैक्टीरिया है और बैक्टीरिया के पास लैक्टोज नहीं है, एब्सेंस है आपके लैक्टोज की। अगर लैक्टोज बन ही नहीं रहा है आसपास तो क्या लैक्टोज को तोड़ने वाले एंजाइम्स की जरूरत पड़ेगी? भाई अगर मैंने खाना खाया ही नहीं है तो क्या मैं बहुत सारे डाइजेस्टिव एंजाइम्स बनाकर बैठ जाऊंगा? डाइजेस्ट किस चीज को करेंगे? तो अगर यहां पर लैक्टोज है ही नहीं तो ये जेड वाई ए जो कि बनाते हैं बीटा गैलेक्टोसिडेज, परमिएज, ट्रांस एसिटाइलेज, ये तीनों आपके लैक्टोज को तोड़ने का काम करते हैं। जब लैक्टोज ही नहीं है तो क्या ये बनेंगे? नहीं बनेंगे। तो यहां पर क्या आ जाता है, यहां पर ये रिप्रेसर मॉलिक्यूल आ जाता है।
जो आई जीन है, इनहिबिटर जीन है, ये आपका क्या बनाता है, रिप्रेसर बनाता है, और ये रिप्रेसर बैठ जाता है इस ऑपरेटर के ऊपर। आर ओ से याद करेंगे हम, रिप्रेसर बैठता है ऑपरेटर पे, और पी फॉर प्रमोटर पे कौन बैठता है, पी फॉर पॉलीमरेज। अब ये पॉलीमरेज आगे जाना चाहेगा पर रोड तो है ब्लॉक, तो प्रमोटर आगे, ये पॉलीमरेज सॉरी आगे पहुंच ही नहीं पाएगा जेड वाई ए के पास, तो ये आपका ट्रांसक्राइब ट्रांसलेट नहीं कर पाएंगे। लेकिन समझ लीजिए इंड्यूसर एब्सेंट है, है ना, उसमें ये केस होगा ऊपर वाला। आप समझ लीजिए इंड्यूसर आपका प्रेजेंट हो गया, यानी आपका लैक्टोज प्रेजेंट है। इंड्यूसर इसे क्यों बोला, क्योंकि ये खुद को तोड़ने के प्रोसेस को इंड्यूस कर रहा है। लैक्टोज होगा तभी तो टूटेगा, तो ये अपने आप को ही तोड़ने वाले एंजाइम्स बनाने के लिए यहां पर सिस्टम को एक्टिवेट करता है, तो इट इज इंड्यूसर। तो लैक्टोज अगर प्रेजेंट है तो ये सारे एंजाइम बनने चाहिए उसे तोड़ने के लिए, तो यहां रास्ते से पत्थर हटाना पड़ेगा, यहां पे पत्थर नहीं आने देना चाहते हम, तो लैक्टोज जो होगा ना इस रिप्रेसर को यहीं ब्लॉक कर लेगा, इनएक्टिवेट कर देगा। अगर ये रिप्रेसर यहीं इनएक्टिवेट हो गया तो आपका ऑपरेटर पे नहीं जा पाएगा, आर और ओ का मिलन नहीं हो पाएगा, आर ओ नहीं बन पाएगा, यहां पर रिप्रेसर ऑपरेटर पे नहीं जा पाएगा। तो ये रोड है अब खुली खुली, तो यहां पर आपका जो प्रमोटर था जिसपे पॉलीमरेज खड़ा था ये आगे चला जाएगा, जेड वाई और ए के ऊपर आपका बन जाएगा बीटा गैलेक्टोसिडेज, परमिएज और ट्रांसएसिटाइलेज। इस तरीके से आपका लैक ऑपरॉन काम करता है, राइट। इस तरीके से लैक ऑपरॉन काम कर रहा होता है। अगर लैक्टोज एब्सेंट है तो उसको तोड़ने वाले एंजाइम्स को बनाने की कोई जरूरत नहीं है, तो आपका सिस्टम ब्लॉक्ड रहेगा। और अगर लैक्टोज प्रेजेंट है तो अपने टूटने के लिए एंजाइम भी बनाएगा, तो उस टाइम पे अनब्लॉक्ड रहेगा सिस्टम। इसे नेगेटिव रेगुलेशन कहा जाता है क्योंकि हम यहां पर रिप्रेसर की मदद ले रहे हैं रेगुलेशन के लिए। Repressor is a negative term, ये चीजों को प्रेस कर रहा है, सप्रेस कर रहा है, रिप्रेस कर रहा है, तो नेगेटिव टर्म है, इसीलिए नेगेटिव रेगुलेशन इसको कहा जाता है। तो जब लैक्टोज नहीं बन रहा होता यूजुअली या आसपास एनवायरनमेंट में नहीं प्रेजेंट होता तो सिस्टम यूजुअली ऑफ रहता है। जब लैक्टोज आ जाता है तो हमें इसे ऑन करना पड़ता है, that's why it is inducible operon. Off से ऑन करना पड़ता है, ऑन करना पड़ता है, ऑन करने लायक है ये, इंड्यूस करने लायक है ये, तो इंड्यूसिबल। अगर पहले से ऑन रह रहा होता, बंद करना पड़ता, तो रिप्रेस करना पड़ रहा था, रिप्रेसिबल, रिप्रेस करने लायक है, यह है इंड्यूसिबल ओपरॉन। ठीक है। ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट, ह्यूमन का जो भी जीनोम है, जीनोम मतलब हैप्लॉइड कंटेंट, इसको हम लोग सीक्वेंस कर रहे होंगे। हैप्लॉइड कंटेंट ही क्यों सर, दोनों स्ट्रैंड्स क्यों नहीं? भाई बेस पेयरिंग के रूल्स तो हमको पता ही है, अगर एक स्ट्रैंड की आपको सारे के सारे बेस पेयर्स का, बेस का सीक्वेंस पता लग गया तो दूसरा स्ट्रैंड तो आप खुद ही डिजाइन कर लोगे। भाई एक स्ट्रैंड पे आपको पता लग गया लिखा हुआ ए टी जी सी, दूसरे स्ट्रैंड का नहीं बता दोगे, ए के बगल में क्या आएगा टी, टी के बगल में क्या आएगा ए, सी के बगल में क्या आएगा जी, जी के बगल में क्या आएगा सी। वो तो कंप्यूटर पे एक क्वेरी डालिए, दूसरा स्ट्रैंड सिंथेसाइज करके दे देगा आपको चंद मिनटों के अंदर ही। इसीलिए सिर्फ जीनोम का हम लोगों ने यहां पर प्रोजेक्ट में सीक्वेंसिंग का काम किया है, पूरा हमने दोनों दोनों स्ट्रैंड्स नहीं लिए हैं।
<coughs> सॉरी, तो दोनों दोनों स्ट्रैंड्स हमने नहीं लिए हैं। It was a mega project. Mega project क्यों? क्योंकि 9 बिलियन डॉलर्स की इसमें लागत आने वाली थी। आज के दिन में अगर आप देखें तो लगभग पचहत्तर हजार करोड़ रुपए, 3.3 into ten raise to the power nine bases को कोड करना था, यानी 3 बिलियन बेसिस का सीक्वेंस हमें पता करना था। एक बेस के सीक्वेंस को कोड करने का जो कॉस्ट आ रहा था वो तीन डॉलर्स थी, यानी टोटल 9 बिलियन डॉलर्स रुपए। यानी आप देखोगे तो रुपए में इसकी कीमत क्या हो जाएगी, पचहत्तर हजार करोड़ के आसपास हो जाएगी। और 13 साल का ये मेगा प्रोजेक्ट था, 1990 से 2003 में इसको खत्म करने का सोचा गया था, लेकिन टाइम और लग गया। 2006 में आखिरी क्रोमोसोम जो था वो आपका कोड किया गया था। दो मेथोडोलॉजी हो सकते हैं इसमें, होल जीनोम सीक्वेंसिंग, दुनियादारी में जो भी आगे आ रहा है सबको सीक्वेंस कर दो, काम का बिना काम का, जंक dna, एवरीथिंग, सबको सीक्वेंस कर दो, whole genome sequencing. Expressed sequence tag, यानी सिर्फ ऐसी चीजों को सीक्वेंस करो जो एक्सप्रेशन लायक हैं, जो इंट्रॉन एक्सॉन का कॉन्सेप्ट पढ़ा था हमने, वही जो जंक dna है, जो किसी काम नहीं आ रहा, जो कोई प्रोटीन नहीं बना रहा, उसको कोड मत करिए। तो मेन जो था वो आपका होल जीनोम सीक्वेंसिंग थी, क्योंकि हमें तो पूरा का पूरा ही डेटा आपका चाहिए था। तो गोल्स क्या थे आपके ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट के और रिजल्ट क्या है? गोल ये था कि भाई 3 बिलियन जो हमारे नाइट्रोजनस बेसिस है इनका सीक्वेंस पता लग जाए। तो हम 3.3 बिलियन लेके चल रहे थे, जो आज भी हमारी किताब में लिखा हुआ है एनसीईआरटी में, स्टार्टिंग में ही हमारी फर्स्ट स्लाइड में भी आप देख सकते हो, लेकिन एक्चुअल में पता लगा इट इज 3.164 बिलियन। तो पहली बात तो नंबर ही थोड़ा सा अलग आया। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, ऐसा बोले कि हमारे सेल में जो 20 से पच्चीस हजार जीन्स हैं इनके बारे में पता लगाओ। पता लगा कि भाई जीन्स का जो नंबर है एवरेज लगभग तीस हजार के आसपास आपके जीन्स हैं, और हर जीन का साइज लगभग 3000 बेस पेयर होता है। बड़ा भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है, एवरेज है ये। फॉर एग्जाम्पल आप इंसुलिन को देखें तो यहां पर 21 अमीनो एसिड्स देखने को मिलते हैं एक चेन में, तो आपके नाइट्रोजनस बेसिस कितने हुए, 21 गुना 3 यानी 63, तो ये तो बहुत छोटा है साइज में। और यहां पर आप डायस्ट्रोफिन को देखें तो 24 लाख यहां पर बेस पेयर देखने को मिल रहे हैं, ये तो बहुत बड़ा है। एवरेज 3000 के आसपास निकल करके आता है हर जीन का। कई साइंटिस्ट कह रहे थे 50,000 जीन है हमारी बॉडी में, कई कह रहे थे 1 लाख हैं, कई कह रहे थे 20,000 हैं, 30,000 के आसपास ये नंबर देखने को मिला। एवरेज लेंथ आपकी 3000 बेस पेयर है। जो भी डेटा हम निकालें ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट से, इसको कंप्यूटर में स्टोर करें, अच्छे से प्रोसेस करना सीखें, जब भी जो क्वेरी डालें उसका आंसर आ जाए, और ये data time to time retrieve भी हम कर पाएं, क्योंकि डेटा स्टोर करने से कुछ नहीं होता, काम पड़ने पर उस डेटा को हम लोग निकाल भी पाएं, यही सबसे इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है। और एलसी इश्यूज को यानी एथिकल लीगल सोशल इश्यूज को हम लोग काउंटर करते रहें साथ साथ। तो एक अलग से टीम बनाई कि यार इतना बड़ा प्रोजेक्ट है, 13 साल का काम है, काफी सारे ऐसे लोग आएंगे जो लीगल केस करेंगे कि ये अनएथिकल है, ये गलत है, उन सारे इश्यूज को काउंटर करने के लिए एक अलग से लीगल टीम बैठा दी गई। हमें यहां पर देख के हैरानी हुई कि 2% से भी कम जो आपका dna का कंटेंट है हमारे पूरे सेल के अंदर वो प्रोटीन बनाता है, 2% से भी कम।
और आपका और मेरा dna एग्जैक्टली 99.9% सिमिलर है, सिर्फ 0.1 डिफरेंस की वजह से दुनिया में इतने सारे लोग हैं, सब अलग हैं, बात करने का तरीका अलग, बोलचाल का तरीका अलग, रहने का तरीका अलग, खाने पीने का तरीका अलग, पढ़ने का तरीका अलग, समझने का तरीका अलग, दिखते अलग हैं। Everything is different just because of that 0.1 difference. Single nucleotide polymorphism यानी सिर्फ एक न्यूक्लियोटाइड पे डिफरेंस, छोटे छोटे डिफरेंसेस आपके 14 लाख जगहों पर पाए जाते हैं। क्रोमोसोम नंबर 1 जो है ये 2968 जीन्स कैरी करता है, बहुत ज्यादा है नंबर। और वाई क्रोमोसोम जो है हमारा मेल्स का सबसे छोटा होता है, इसमें 231 जीन्स ही पाए जाते हैं, तो ये आपका काफी छोटा होता है। अब लास्ट टॉपिक जो सीआईडी जिस जिसने देखा है इस टॉपिक से भले भांति वाकिफ होगा। एक साइंटिस्ट आते थे उसमें जिनका नाम था डॉक्टर सालुंखे, उनका काम यही था जेनेटिक फिंगरप्रिंटिंग करना, dna फिंगरप्रिंटिंग करना। कहीं पर भी मौका वारदात पे आपको कोई सैंपल मिल गया है, ब्लड का सैंपल मिल गया है, कोई लिविंग सेल मिल गया है, उसको उठा करके लेके आइए और पूरे के पूरे dna को आप लोग क्या कर सकते हैं, सीक्वेंस कर सकते हैं। जिस टाइम पर सैंगर सीक्वेंसिंग के माध्यम से हमने ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट को कंप्लीट किया था, सीक्वेंसिंग वाज वेरी स्लो, 13 साल लग गए एक सेल के dna को कोड करने में, और उसे अगर आप स्टोर करने बैठे तो लगभग आप मान के चलिए 3500 किताबें लग जाएंगी, हजार हजार पेज की, तब आप इतना डेटा स्टोर कर पाएंगे। आज के दिन में जो ह्यूमन जीनोम सीक्वेंसिंग है ये आप मात्र 2-3 दिन में करवा सकते हैं, क्योंकि अब नेक्स्ट जनरेशन सीक्वेंसिंग यानी एनजीएस का कॉन्सेप्ट आ चुका है, which is more efficient and more faster. यहां पर आप फटाफट मौकाए वारदात पे जो खून मिला, खून का धब्बा मिला, उसका dna आप क्या कर सकते हो, आप यहां पर एक्सट्रैक्ट कर सकते हो। एंड आपको जिन दो सस्पेक्ट्स पे शक है उनके dna को भी एक्सट्रैक्ट कर सकते हो, उनके ब्लड सैंपल लेके, और इनकी मैचिंग कर सकते हो कि ये कितने मिल रहे हैं, और आपको एग्जैक्ट डेटा मिल जाएगा कि हाँ भाई इनमें कितनी मेलजोल है या नहीं। तो एलेक जेफरी साहब ने ये कॉन्सेप्ट दिया था dna फिंगरप्रिंटिंग का on the basis of VNTR, यानी variable number of tandem repeat. Variable number मतलब ये नंबर डिफरेंट होता है, टेंडम रिपीट यानी लगातार रिपीट हो रहा होता है। जैसे एक छोटा सा सीक्वेंस है A T G C A T A C A C, ये अगर 100 बार रिपीट हो रहा है किसी ऑर्गेनिज्म में तो किसी ऑर्गेनिज्म में हो सकता है 20 बार ही रिपीट हो रहा हो। और आपके जो पेरेंट्स हैं और आप में ये सिमिलैरिटी देखने को मिलेगी, क्योंकि आपके अंदर क्रोमोसोम कहां से आए हैं भाई, एक आपके पास जो क्रोमोसोम का सेट है वो मदर से आया, एक फादर से। तो समझ लीजिए आपका मदर का जो क्रोमोसोम है उसमें ये जो वीएनटीआर है ये 100 बार रिपीट हो रहा था, तो आपके एक क्रोमोसोम में 100 बार रिपीट हो रहा होगा, और आपके फादर साहब में 80 बार रिपीट हो रहा है तो आपके दूसरे क्रोमोसोम में 80 बार रिपीट हो रहा होगा।
आपके पास तो दोनों के क्रोमोसोम है ना, आपके पास टोटल 46 क्रोमोसोम है, 23 मम्मी से आए, 23 पापा से आए। तो आपके पास अगर क्रोमोसोम नंबर 1 है तो इसके आपके पास दो पेयर्स हैं, है ना, दो पेयर्स मतलब दो क्रोमोसोम्स हैं, एक क्रोमोसोम नंबर 1 मम्मी वाला, एक क्रोमोसोम नंबर फादर साहब वाला, तब जाके पेयर बना है। इसीलिए हम कहते हैं 23 pair of chromosome, right. 46 chromosome हम लोग बोल देते हैं शौक में, but exactly it is 23 pair of chromosome. Chromosome number 2 जो है एक मम्मी का है, एक पापा का है, तो हमारे पास क्रोमोसोम नंबर 2 का एक पेयर है। क्रोमोसोम नंबर 3 एक मम्मी का है, एक पापा का है, तो क्रोमोसोम नंबर 3 का एक पेयर है। तो इसी तरीके से आपके मदर में कुछ वीएनटीआर हैं, फादर में कुछ वीएनटीआर हैं, वो जब आपके अंदर आएंगे और आप टेस्ट करोगे वीएनटीआर का, अपने मम्मी पापा से आप अपना जेनेटिक मटेरियल कंपेयर करोगे तो आपको सिमिलैरिटीज दिख जाएंगी, किसी और से नहीं दिखेंगी, है ना। किसी और के पेरेंट्स कोई और थे तो इतनी सिमिलैरिटीज नहीं आ सकती, थोड़ी बहुत आपको सिमिलैरिटीज देखने को मिलती है। एग्जैक्ट ही क्रोमोसोम मैच कर जाए इसकी चांसेस बहुत ही बहुत ही रेयर होती हैं। तो इंपॉर्टेंट पैटर्निटी और क्राइम केसेस को सॉल्व करने के लिए भी ये इंपॉर्टेंट है प्रोसेस। जैसे आपको ब्लड सैंपल मिला मौका वारदात पे से, आपने क्या किया, dna एक्सट्रैक्ट कर लिया और इस dna के छोटे-छोटे टुकड़े कर दिए। dna के छोटे-छोटे टुकड़े इसीलिए कर दिए जिससे कि आप इसको अगरोज जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में दौड़ा सको और इन छोटे-छोटे टुकड़ों को सेपरेट कर सको इनके मॉलिक्यूलर वेट के हिसाब से। तो एक जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस पे आपने इन टुकड़ों को लोड कर दिया, माइक्रोपिपेट आती है पिचकारी जैसी, उससे आपने लोड कर दिया और dna के जो टुकड़े हैं ये आपके मोटाई के हिसाब से, मॉलिक्यूलर वेट के हिसाब से सेपरेट हो गए। सबसे छोटे टुकड़े बहुत दूर भाग गए, सबसे बड़े टुकड़े आपके ज्यादा दूर नहीं भाग पाए, उनका वेट ज्यादा था। तो आप क्या करते हो बेसिकली, ये अगर एक जेल है तो इस जेल में मैं क्या करूंगा, यहां पॉजिटिव चार्ज लगा दूंगा। dna कैसा है, नेगेटिवली चार्ज है, इस पे फॉस्फोरिक एसिड लगा हुआ है तो इट इज नेगेटिवली चार्ज. तो ये पॉजिटिव चार्ज की तरफ भागना स्टार्ट करेगा dna. जो छोटा मॉलिक्यूल है वो बहुत दूर भाग जाएगा, कम मॉलिक्यूलर वेट की वजह से बहुत जल्दी जल्दी भाग जाएगा, और बड़ा वाला जो है वो बहुत ही धीरे धीरे भागेगा तो वो पीछे रह जाएगा। तो सारे के सारे dna के टुकड़े सेपरेट हो जाएंगे, आपको यहां पर बैंड देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, आपकी जेल पे dna सेपरेटेड आपको मिल चुका है। आप क्या करोगे, उसके ऊपर एक मेम्ब्रेन रख दोगे, नाइट्रोसेल्यूलोज मेम्ब्रेन रख दी, नाइलॉन मेम्ब्रेन रख दी, आपने रख दी, तो वो सारे टुकड़े डिफ्यूज होकर के, जेल है, जेल पे से डिफ्यूज होकर के सारे dna के टुकड़े आपके कहां आ गए, मेम्ब्रेन पे आ गए, राइट। अब इस मेम्ब्रेन पे आप क्या कर दोगे, आपको जिस dna की तलाश है, आपने यहां पर ब्लड सैंपल लिया, समझ लीजिए आपने एक सस्पेक्ट का लिया, आप तैयार कर लोगे प्रोब। प्रोब मतलब ऐसे रेडियो एक्टिव पार्टिकल्स, ऐसे रेडियो एक्टिव dna और आरएनए के मॉलिक्यूल्स जो कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस से बाइंड कर सकें।
अब आपका क्या है, आपके पास एक प्रोब है, है ना, वो प्रोब अगर बाइंड हो जाएगा तो प्रूफ हो जाएगा कि भाई आपका सस्पेक्ट जो है वही मर्डरर है। आपने एक मौकाए वारदात पे से dna निकाला, मौकाए वारदात पे से आपको ब्लड सैंपल मिला, उसका आपने dna निकाला, आपने एक प्रोब तैयार किया जो उसी सैंपल पे बाइंड करेगा जो आपका एकदम करेक्टली मैच हो रहा हो, कॉम्प्लीमेंट्री है, तो आपने पहले प्रोब सिंथेसाइज कर लिया, ठीक है। आपको पता है कि ये प्रोब अगर बाइंड कर गया, इसका मतलब ये dna सैंपल वही है जिसके लिए हमने प्रोब तैयार किया है। ये चमकने लग जाएगा, ऑटो रेडियोग्राफी दिखाने लग जाएगा और कंफर्म हो जाएगा कि हाँ भाई ये जो मौका वारदात पे से खून मिला था ये उस आदमी के dna से मैच कर रहा है जिससे हमने प्रोब सिंथेसाइज किया है। यानी अगर मैंने इंडिविजुअल ए के लिए प्रोब तैयार किया है तो individual A is the culprit, वही कातिल है, dna मैच कर गए हैं। तो यहां पर क्या हुआ, आपने यहां पर प्रोब लगाया, प्रोब लेट से बाइंड भी कर गया बढ़िया तरीके से, तो ये आपको आंखों से दिखाई नहीं देगा कि प्रोब बाइंड कर गया है, आपको ऑटो रेडियोग्राफी का या एक्सरे का इस्तेमाल करना पड़ेगा, तब आपको ये चमकता हुआ प्रोब दिखाई दे जाएगा। आपको पता लग जाएगा कि हाँ भाई प्रोब और dna बाइंड कर चुके हैं साथ में, तभी ऑटो रेडियोग्राफी पर चमकते हुए दिखाई देंगे और आपको कंफर्म हो जाएगा कि यस कातिल है इंडिविजुअल ए। सिमिलरली आप क्या कर सकते हो, क्रोमोसोमल पैटर्न भी ले सकते हो। जैसा मैंने आपको बताया, मदर के पास कुछ वीएनटीआर है, फादर के पास कुछ वीएनटीआर है, है ना। तो आपके अंदर भी यही क्रोमोसोम्स आ रहे होंगे, एक एक क्रोमोसोम आ रहा होगा। तो जब आप कंपैरिजन करते हो, dna के छोटे छोटे टुकड़े लेते हो और उनके बैंडिंग पैटर्न को आप कंपेयर करते हो, तो आपको पता लग जाता है कि क्या सेम बैंड्स आपके बन रहे हैं जो आपके पेरेंट्स के बन रहे थे। If yes, दोनों के बैंडिंग पैटर्न अगर सेम है तो आपका dna मिलता जुलता है। अगर बैंडिंग पैटर्न बहुत अलग है, आपका dna एकदम अलग है, आपका वीएनटीआर एकदम अलग है, पेरेंट्स का एकदम अलग जा रहा है, तो गड़बड़ है, तो यहां पर पैटर्निटी इशू आ सकता है। तो दोस्तों इस चैप्टर को बहुत शॉर्ट में कंप्लीट करने की कोशिश की है because it's a mind map session and I hope कि आप इसे एक बार खुद से चैप्टर पढ़ने के बाद ही देख रहे होंगे, क्योंकि बहुत बड़ा चैप्टर है। हम जब यूजुअली क्लास लेते हैं तो इस चैप्टर को वन शॉट में भी अगर हम कराएं it takes around eight hours. तो मैंने Yakeen चैनल के ऊपर एक पूरा वन शॉट ले रखा है जो लगभग साढ़े सात आठ घंटे का है और उतना टाइम इस चैप्टर को देना बनता भी है। तो अगर आप चाहते हैं कि डिटेल में आप चीजें देखें तो आप Yakeen चैनल से देख सकते हैं। Competition Wallah के ऊपर यानी इस चैनल के ऊपर भी काफ़ी सारी मेरी वीडियोस हैं जो MOLECULAR BASIS OF INHERITANCE को बहुत डिटेल में कवर करती हैं, तो आप जाकर के उनको भी समझ सकते हैं। पर किसी भी कॉन्सेप्ट में अगर आप अटकते हैं, कहीं आपको लगता है कि कोई कॉन्सेप्ट मिस हो रहा है, तो उसको छोड़िएगा मत।
क्योंकि आज आपका फ्लो बना हुआ है, आज आप मॉलिक्यूलर इनहेरिटेंस पढ़ने के मकसद से आए थे तो उस मकसद को पूरा करिए। एक भी टॉपिक आपको ऐसा लगता है कि हाँ इधर उधर और बेटर हो सकता है तो उसको जाकर के थोड़ा डिटेल में समझिए, एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस लगाइए और इस चैप्टर के लिए डन हो जाइए। तो thank you so much guys for watching this video. आप अगर आपको ये एफर्ट पसंद आए, अगर आपको ये नोट्स अच्छे लगे तो प्लीज मेक श्योर कि आप कमेंट सेक्शन में लिखें विपू सर ओपी, और मैं मिलता हूं आपसे अगले सेशन में जहां पर हम लोग डिस्कशन कर रहे होंगे माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर की, एंड then हम लोग बढ़ जाएंगे towards our next unit which is ecology. तो बहुत ज्यादा मजा आने वाला है in remaining mind maps also, and I hope आपको एक बहुत अच्छी कंसेप्चुअल क्लैरिटी भी यहां पर मिल रही होगी और एक फास्ट ट्रैक रिवीजन आपका हो रहा होगा। So thank you, lots of love, जय हिंद, मिलता हूं आपसे अगले सेशन में। Thank you.